Hey guys, welcome to Resource Point, myself Rishika और आज अभी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं PT 365 जो कि vision IAS की है। तो आज हम लोग इंटरनेशनल रिलेशन देखेंगे। हालांकि हमारे इंटरनेशनल रिलेशन में काफ़ी टॉपिक कंप्लीट हो गई है, कुछ ही टॉपिक्स बची है। तो मैं आज सोच रही थी कि मैं आज इसे कंप्लीट कर दूँ, तो देखती हूँ कि कंप्लीट कर पाती हूँ कि नहीं, क्योंकि लास्ट लेसन मैं यहाँ पे NIA Act 2019 तक ली थी। आज मुझे स्टार्ट करनी है prevention of money laundering act से और इसके बाद इतनी टॉपिक अभी बाकी है। तो देखती हूँ कि आज मैं कवर कर पाती हूँ कि नहीं। आज नहीं कर पाई तो नेक्स्ट लेसन में कंप्लीटली ये कवर हो जाएगी। इससे पहले आपकी POLITY और इकॉनमी कवर हो चुकी है। साथ ही और भी लेसन आपको देखनी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। प्लेलिस्ट में आकर आप लोग स्टार्टिंग से देख सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेकिन स्टार्ट करने से पहले मैं लास्ट लेसन में कुछ क्वेश्चंस पूछी थी, उसके आंसर बता दूँ। फिर हम लोग आज के लिए आपके पास कुछ फ्रेश क्वेश्चन है जिसके आंसर आप लोग को कमेंट बॉक्स में देनी है। तो ये चार क्वेश्चन है। हाँ, क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले एक आप लोग के लिए एक न्यूज़ है। आप लोग काफ़ी दिनों से सजेस्ट मुझे रिक्वेस्ट कर रहे थे कि मैम कोई भी ऑप्शनल की यहाँ पे मैं स्टार्ट करूँ। आप लोग की थी कि ज्योग्राफी ऑप्शन चाहिए, हिस्ट्री ऑप्शन चाहिए, या फिर आप लोग को साइकोलॉजी की भी ऑप्शनल चाहिए थी। लेकिन मैं तो पर्टिकुलरली स्टार्ट नहीं कर पाऊँगी क्योंकि मैं अभी जीएस पे फोकस कर रही हूँ। आप लोग की POLITY की भी लेसन बची हुई है, साथ ही यहाँ पे आपकी Environment की भी कुछ लेसन बची हुई है। तो इसको कंप्लीट करने के बाद मैं ज्योग्राफी और हिस्ट्री स्टार्ट करूँगी जैसे आप लोग की रिक्वेस्ट है। तो पहले मैं जीएस कंप्लीट कर देना चाहती हूँ, फिर ही कोई मैं ऑप्शनल को ऑप्ट करूँगी। तो अभी मेरे पास एक ऑप्शन है कि काफ़ी ऐसे भी चैनल्स हैं जहाँ पे आपके ऑप्शनल चलाए जा रहे हैं। तो अगर आप लोग को नहीं पता है तो मैं उसकी लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करना चाहूँगी। साथ ही ज्योग्राफी ऑप्शनल के लिए काफ़ी ज़्यादा आप लोग रिक्वेस्ट करते हो, तो उसके लिए मेरे पास एक बहुत अच्छी चैनल है जहाँ पे एक सर है, बहुत अच्छे से पढ़ाते हैं। तो अगर मैं उनसे कॉन्टैक्ट कर पाऊँ तो मैं एक इंट्रो वीडियो उनकी अपने चैनल पर ज़रूर अपलोड कर दूँगी, जिससे कि क्या होगा ना कि आप लोग भी उनके चैनल पर जाकर विजिट करके आराम से देख सकते हो। तो उनकी इंट्रो वीडियो मैं अपने लेसन मैं अपने चैनल पे ज़रूर अपलोड करना चाहूँगी, जिससे कि आप लोग को पता चले कि वो चैनल है किस चीज़ के बारे में और कितनी लेसन्स वहाँ पे अपलोड हो चुकी है। साथ ही अगर आप लोग को ये इस तरीके के लेसन चाहिए दूसरे लेसन दूसरे चैनल की, मैं यहाँ पे आप लोग को बता दूँ कि किस चैनल पे जाकर आप लोग कोई भी ऑप्शन पढ़ सकते हो। तो अगर स्पेशली मुझे यहाँ पे ज्योग्राफी ऑप्शन का पता चला है तो ज्योग्राफी ऑप्शन मैं सेटिस्फाई हूँ। तो अगर आप लोग को चाहिए तो आप लोग कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं, तो मैं उनकी वीडियोज़ जो हैं आप लोग को दिखा दूँगी। तो चलिए आइए, आप यहाँ पे चार क्वेश्चन मैं पूछी थी। सबसे पहले आप लोग को बताने कि आर्कटिक काउंसिल के मेंबर कौन कौन है। सेकंड है कि इंड आर्क से आप क्या समझते हो। थर्ड है कि दो परमानेंट बॉडी जो एससीओ की है उनका नाम आपको बतानी है। और फोर्थ है कि फर्स्ट टाइम इंडिया जो है वो होस्ट करेगी एनुअल जी ट्वेंटी समिट, तो कहाँ पे ये होगा ये आपको बताना है। नहीं सॉरी, किस ईयर में ये आपका समिट को यहाँ पे होस्ट किया जाएगा इंडिया के द्वारा, ये आपको बतानी है। तो ये चार क्वेश्चन के आंसर देख लेते हैं। सबसे पहले अगर आर्कटिक काउंसिल की बात करूं तो ये स्टैब्लिश किया गया था एट आर्कटिक स्टेट के द्वारा और इसको कहते हैं ओटावा डिक्लेरेशन। तो याद रखना है कि आर्कटिक काउंसिल जो है आपका ओटावा डिक्लेरेशन से निकल कर आया है, जो कि 1996 की थी। यहाँ पे आपकी कनाडा है, डेनमार्क है, डेनमार्क में आपकी ग्रीनलैंड आती है और फॉरेन आइलैंड भी आते हैं, फिनलैंड है, आइसलैंड है, नॉर्वे, रशिया, स्वीडन और यूनाइटेड स्टेट। एक बार आप लोग मैप देख लीजिए।
इस मैप में आप लोग बेसिकली अच्छे से समझ पाओगे, ये आर्कटिक रीजन है, नॉर्थ पोल में है और ये आर्कटिक ओशन है। यहाँ पे चारों ओर जितनी भी कंट्री है वो इसके मेंबर है, जैसे रशिया हो गई, उसके बाद यहाँ पे आपकी कनाडा है, ये डेनमार्क है, आइसलैंड है, नॉर्वे, स्वीडन एंड फिनलैंड। इतनी कंट्रीज़ है जो कि आर्कटिक ओशन और आर्कटिक यहाँ पे काउंसिल की मेंबर है। सेकंड है इंड आर्क। इंड आर्क इंडिया की फर्स्ट अंडर वाटर मूड ऑब्जर्वेटरी है जो कि आर्कटिक रीजन में ही आपको देखने को मिलेगा। इसी रीजन में इंडिया के द्वारा बनाया जा रहा है, तो अगेन वेरी इंपॉर्टेंट है। अब दो परमानेंट बॉडी जो एस सी ओ की है, तो ये अगर मैं बात करूँ तो एक तो आपको देखने को मिलेगा कि सेक्रेटेरिएट इसकी बीजिंग में है, साथ ही यहाँ पे executive committee of the rational regional anti terrorist structure है जो कि ताशकंद में है। तो यहाँ पे दो है, एक तो यहाँ पे एस सी ओ के सेक्रेटेरिएट है और सेकंड यहाँ पे रैट्स है। तो रैट्स कहाँ है? ताशकंद में है और इसके सेक्रेटेरिएट कहाँ है? बीजिंग में। तो दोनों आप लोग को याद रखना है। For the first time India host करेगी एनुअल जी ट्वेंटी समिट और ये कब करेंगे हम लोग? ट्वेंटी ट्वेंटी टू में। तो इंड आर्क जो मैं यहाँ पे बताई थी, इंड से इंडिया हो गई, आर्क से आर्कटिक हो गई, तो इस तरीके से भी आप लोग को याद रखना है कि आर्कटिक रीजन में ही यहाँ पे आपका जो है अंडर वाटर मूड ऑब्जर्वेटरी को पहली बार ऐसा बनाया जा रहा है, तो इसलिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो अब आइए आज के लिए आपके पास यहाँ पे फाइव क्वेश्चंस हैं। अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ऑफ क्वेश्चंस मैं बढ़ा रही हूँ। तो फर्स्ट आप लोग को बताना है कि ये जो भशन चार आइलैंड है इसकी लोकेशन कहाँ है, बेसिकली ये आइलैंड कहाँ है और किस पर्पज़ के लिए बनाया गया था, तो काफ़ी अच्छा है, इतना बात आप लोग बता दोगे तो बहुत ही अच्छी बात है। सेकंड आप लोग को बताना है कि ऑपरेशन इंसानियत ये है क्या और क्यों चलाया गया था, इसके बारे में बतानी है। थर्ड है कि ये बतानी है कि 1951 की जो कन्वेंशन ऑन रिफ्यूजी है और 1967 की एक प्रोटोकॉल है, तो इसको यहाँ पे यानी कि बेसिकली ये रिफ्यूजी के ऊपर है, तो यहाँ पे इंडिया इसकी पार्टी है कि नहीं है ये आपको बतानी है। फोर्थ है कि ये सेकेतकर कमेटी ये किस टॉपिक से रिलेटेड है। फिफ्थ है कि आपको यहाँ पे बताना है कि ये जो आपकी एक अमेंडमेंट की गई है कि इन्हेंस किया गया है जुरिस्डिक्शन, वो भी एन आई ए की, तो यहाँ पे क्या है कि जो ऑफिसर है एन आई ए के, उनके पास अब ये पावर है कि वो इन्वेस्टिगेट कर पाएंगे कोई भी अपराध अगर ये इंडिया के बाहर हो रही है तो। ये नया तरीके का अमेंडमेंट किया गया, तो आपको बताना कि ये किस एक्ट के थ्रू किया गया है, क्या ये यू ए पी ए के द्वारा, यू ए पी ए एक्ट में किया गया है या फिर एन आई ए एक्ट अभी जो 2019 की इसमें किया गया है। तो दोनों एक्ट में से आपको बताना है क्योंकि दोनों एक्ट में थोड़ी सी कंफ्यूजिंग, कंफ्यूजन वाला बात है, तो मैं लास्ट लेसन में भी क्लियर की थी, लेकिन अगर आप लोग को अभी डाउट है तो ये यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। तो ये पांच क्वेश्चन का आंसर ज़रूर बताने का कोशिश कीजिएगा। अब आते हैं हम लोग अपने टॉपिक पे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं prevention of money laundering act से। सबसे पहले बेसिक सी चीज़ बताइए कि ये मनी लॉन्ड्रिंग मीन्स होता क्या है। मनी लॉन्ड्रिंग, लॉन्ड्रिंग मीन तो आप लोग समझ ही रहे हो, जैसे आप लोग क्लोथ लॉन्ड्रिंग भी कराते हो, साफ़ सफाई धुलाई वगैरह भी कराते हो, तो उसी तरीके से मनी लॉन्ड्रिंग होती है। It means कि यहाँ पे ब्लैक मनी जो होते हैं, जो गलत तरीके से आप कमाया जाता है, उसको यहाँ पे वाइट करने का एक प्रोसेस है। तो इसके लिए, इसको रोकने के लिए, यानी कि वाइट ब्लैक मनी को वाइट मनी में कन्वर्ट जो किया जाता है उसको रोकने के लिए हमारे यहाँ इस तरीके की कानून है। तो गवर्नमेंट जो है वो इस तरीके के कानून को 2002 में लाई थी और यहाँ पे काफ़ी स्ट्रिक्ट भी था। अगर रिसेंट अमेंडमेंट अगर हम लोग देखें तो इसमें अमेंडमेंट किया गया है, वो भी यहाँ पे फाइनेंस एक्ट 2019 के थ्रू यहाँ पे आपका अमेंडमेंट किया गया है। तो क्या नया अमेंडमेंट किया गया है और अमेंडमेंट करके क्यों, क्या नया पॉलिसी और क्या नया यहाँ पे लाया गया है, उस चीज़ को बस समझने का कोशिश कीजिए। अब यहाँ पे क्या है कि जो डेफिनेशन है प्रोसीड्स ऑफ क्राइम, उसको यहाँ पे और ज़्यादा बढ़ाया गया है, यानी कि क्राइम के अंदर और सारी चीज़ों को इंक्लूड किया गया है, जिसमें कि अब क्या है ना कि यहाँ पे प्रॉपर्टीज़, एसेट, ये सब जो बनाया जाता है क्रिमिनल एक्टिविटी के थ्रू, यानी कि गलत तरीके का काम आप लोग कर रहे हो, गलत भी नहीं कहूँगी, कोई क्रिमिनल एक्टिविटीज़ कर रहे हो तो उसके थ्रू अगर आप लोग अपना प्रॉपर्टी बना रहे हो, मान लीजिए कि कोई इंसान क्या करते हैं कि अपने दादा नाना या फिर अपने पापा चाचा भाई बहन इस सब तरीके के क्या करते हैं ना कि उनको मार देते हैं जस्ट बिकॉज उनकी प्रॉपर्टी हड़पने के लिए। ऑब्वियस ऐसा होते रहता है। आए दिन आप लोग भी अगर अपने एरिया के लोकल न्यूज़ अगर आप लोग देखोगे तो इस तरीके की चीज़ों से आप लोग अवेयर हो जाओगे कि ये सारी चीज़ें होती हैं। तो ये क्या है कि क्रिमिनल एक्टिविटी करके आपने किसी का मर्डर कर दिया, उस हिसाब से अगर उनकी प्रॉपर्टी हड़पना चाह रहे हो या फिर अपनी प्रॉपर्टी एसेट बनाना चाह रहे हो तो इसको भी अब इस एक्ट के थ्रू इसके अंदर लाया गया है। अगर ये आपका prevention of money laundering act के अंदर अगर नहीं है तो it will be now consider as a relatable offence. अगर ये चीज़ हमारे इस एक्ट के अंदर नहीं है तो भी इसको रिलेटेबल ऑफेंस के, यानी कि कोई रिलेटेड अपराध से इसको रिलेट करके जो है ना अब इसको इसके अंदर लाया जा रहा है। इंडिया की बात करें तो इंडिया यहाँ पे सिग्नेटरी है international convention for suppression of financing of terrorism, जो कि 1999 की ये एक्ट है, तो इंडिया इसकी सिग्नेटरी है। और United Nation convention against transnational organised crime और United Nation convention against corruption. तो यहाँ पे तीन बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है जो कि करप्शन रो, को रोकने के लिए है। साथ ही जो एक कंट्री से दूसरे कंट्री में आपका क्राइम का ट्रांस मूवमेंट हो रहा है उसको यहाँ पे रोका जा रहा है। साथ ही यहाँ पे टेररिज्म, जो टेररिज्म को फाइनेंसिंग करने की बात है, जैसे कि टेररिस्ट लोगों को पैसा कैसे दिया जाता है, उन लोगों को फाइनेंसिंग किस मोड से होता है, तो ये सारी चीज़ों को रोकने के लिए जो हमारे इंटरनेशनल कन्वेंशन है उसकी इंडिया सिग्नेटरी है। इट मीन्स क्या है कि इंडिया इन सारी चीज़ों पर साथ देती है कि इंडिया भी नहीं चाहती है। आप लोगों को पता है, हम लोग तो हमेशा, हमारे प्राइम मिनिस्टर हमेशा बोलते रहते हैं कि हम लोग को टेररिस्ट को हटाना है। जिस भी ग्लोबल समिट में जाते हैं वो यहाँ पे, वहाँ पे टेररिज्म का बात ज़रूर उठाते हैं। तो वैसे भी हम लोग की ग्लोबल प्लेटफॉर्म में आप देखोगे कि टेररिज्म का जो मुद्दा है इसको बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट भी किया जाता है, सारे कंट्रीज़ आते भी हैं सामने निकल कर कि हाँ टेररिस्ट को ख़त्म करने के लिए टेररिस्ट फाइन, फाइनेंसिंग हो गई या फिर काउंटर काउंटरफिट करेंसी, ये सारी चीज़ें इसी में आपका इंक्लूड होता है। तो इन सारी चीज़ों को किस तरीके से टैकल करना है ग्लोबल प्लेटफॉर्म पर भी इसकी बात की जाती है। तो इसलिए आप लोग को ये पता होना चाहिए कि हमारी कंट्री जो है इन सारी चीज़ों को बहुत ज़्यादा सपोर्ट करती है। इट मीन्स कि टेररिस्ट नहीं होना चाहिए। साथ ही जो ट्रांस नेशनल ऑर्गेनाइज्ड क्राइम है, ऑर्गेनाइज्ड क्राइम किसको कहते हैं हम लोग, एक तरीके से बना बनाया बसा बसाया आपका क्राइम किया जाता है, एकदम प्लान करके क्राइम किया जाता है, जैसे आई एस आई एस करते हैं। तो ये तो हालांकि आपके टेररिस्ट ग्रुप है, लेकिन ये जो क्राइम करते हैं क्या करते हैं, ये पहले प्लान करते हैं, फिर उसको एग्जीक्यूट करते हैं और फिर फाइनली जो है वो काम हो जाता है उनका। तो ये ऑर्गेनाइज्ड क्राइम है।
स्लीपर सेल्स होते हैं, जो लोग आप लोग देखते हो कि किसी तरीके से दूसरे दूसरे स्टेट में जाके फैल के वो लोग कोई भी एक तरीके का जो उनका एक बनाया हुआ प्लान है उनको वो एग्जीक्यूट करते हैं। तो ये सारी चीज़ें ऑर्गेनाइज्ड क्राइम के अंदर आती है। तो हमारी कंट्री इन सारी चीज़ों को सपोर्ट नहीं करती है। साथ ही हम लोग करप्शन के भी अगेंस्ट है। हमारे मोदी जी हमेशा बोलते रहते हैं कि करप्शन को हटाना है, हटाना है, तो करप्शन के भी अगेंस्ट है। इसलिए इन तीन तरीके की जो कन्वेंशन हो गई इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पर, उसको हम लोग सपोर्ट करते हैं, इसलिए हम लोग सिग्नेटरी है। तो ज़रूर याद रखिएगा, क्योंकि इस तरीके का चीज़ एकदम फ्रिक्वेंटली आजकल पूछा जा रहा है, क्योंकि ये फैक्ट्स है ना, इसमें आप लोग दिमाग नहीं लगा सकते हो एग्जाम टाइम में। अगर ये आपका एक स्टेटमेंट बन के निकल भी जाता है तो आप लोग को वहाँ पे पता होना चाहिए। अगर आप लोग को पता है तो ही वो स्टेटमेंट आप राइट कर पाओगे, अदरवाइज़ फिर आप लोग उसमें एक होता है ना कि एलिमिनेशन टेक्निक से आप लोग निकाल लो आंसर, तो वो बहुत ही आपका लक है तो ही उस तरीके का ऑप्शन दिया है तो आप लोग निकाल पाओगे, अदरवाइज़ नहीं निकाल पाओगे। फैक्चुअल चीज़ें आप लोग को पता होना चाहिए। अब देखते हैं कि पहले की जो एक्ट है 2002 की एक्ट है, उसके बारे में भी पता होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे आपका डिफाइन करके पूरी तरीके से दिया गया है, तो मे बी UPSC का दिमाग फिर जाए और प्रीवियस एक्ट से भी क्वेश्चंस पूछ लिया जाता है। तो ऑब्जेक्टिव की बात अगर करें तो यहाँ पे सबसे पहला बात ही है, यानी कि टाइटल में ही रखा गया है कि मनी लॉन्ड्रिंग को यहाँ पे कंट्रोल करना है, प्रिवेंट करना है। साथ ही जो भी यहाँ पे प्रॉपर्टी है उसको सीज भी करना है, जब्त भी करना है। जो भी यहाँ पे लॉन्डर्ड मनी, यानी कि अगर ब्लैक मनी वाइट मनी में कन्वर्ट हो गया है और ये सारी चीज़ों की हमारे पास एविडेंस है कि ये ब्लैक मनी को वाइट मनी में कन्वर्ट किया गया, तो भी उस प्रॉपर्टी को सीज कर लेने का हक है इसमें। साथ ही इसमें और भी कोई इशूज़ जो कि यहाँ पे मनी लॉन्ड्रिंग से कनेक्टेड है, मनी लॉन्ड्रिंग से रिलेटेड कोई भी और भी इशूज़ अगर हमारे इंडिया में इस तरीके की बातें हो रही हैं तो उसको भी यहाँ पे हम लोग डील करेंगे। तो ये तीन चीज़ें, तीन ऑब्जेक्टिव है इस कानून के अंदर। अब सेकंड चीज़ है कि यहाँ पे डिफाइन किया गया है कि इसको अपराध कौन-कौन कहेंगे, यानी कि मनी लॉन्ड्रिंग का अपराध हमें किसके किसे कहेंगे। तो यहाँ पे लिखा गया है कि कोई भी जो डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली, सीधे तरीके से या फिर आपकी नहीं सीधे तरीके से अगर अटेम्प्ट करते हैं या फिर किसी भी चीज़ों पे इन्वॉल्व होते हैं, इंडल्ज होते हैं, या फिर उस तरीके की चीज़ों को वो जानते हैं या फिर उसका पार्ट है, किस तरीके के पार्ट में कोई भी तरीके का प्रोसीड ऑफ क्राइम, यानी कि इस तरीके का प्रोसीड ऑफ क्राइम हो रहा है, कोई गलत काम किया जा रहा है, क्राइम किया जा रहा है, और उसमें क्या है कि आपके ब्लैक मनी को वाइट मनी में कन्वर्ट करने का यहाँ पे काम किया जा रहा है। और ये बाद में भी पता चल जाए कि इस तरीके का जो प्रॉपर्टी बनाया गया है वो guilty of offence of money laundering के अंदर आती है। यानी कि अगर ये साबित हो जाता है कि इस तरीके का जो प्रॉपर्टी किसी भी लोग के द्वारा बनाया जा रहा है कि उनकी ब्लैक मनी को वो कन्वर्ट कर रहे हैं वाइट मनी में, और ये क्या हो गया, ये एक तरीके का अपराध है, और अगर उन्होंने ये अपराध किया है तो फिर उनको यहाँ पे गिल्टी माना जाएगा, यानी कि दोषी भी माना जाएगा। तो इस तरीके से यहाँ पे ऑफेंस ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग रखा गया है, इसको डिफाइन किया गया है। साथ ही यहाँ पे प्रिस्क्राइब किया गया है कुछ ऑब्लिगेशंस है बैंकिंग कंपनीज को, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को, साथ ही इंटरमीडिएरीज को। तो यहाँ पे वेरिफिकेशन और मेंटेनेंस है, जो भी यहाँ पे आइडेंटिटी है, यानी कि सारे क्लाइंट का आइडेंटिटी का रिकॉर्ड रखना है, उसको मेंटेन करना है, वेरीफाई करना है। साथ ही यहाँ पे सारे ट्रांजैक्शंस को भी देखा जाएगा। साथ ही यहाँ पे इस तरीके के ट्रांजैक्शंस जो कि यहाँ पे प्रिस्क्राइब्ड फॉर्म में है, financial intelligence you unit India में एफ आई यू इंड कहते हैं इसको, अगर इसके फॉर्म में प्रिस्क्राइब्ड है तो इस तरीके के भी यहाँ पे ट्रांजेक्शन है इसकी भी इंफॉर्मेशन यहाँ पे देखी जाएगी। तो ये सारी चीज़ है जो कि ऑब्लिगेशन है, यानी कि ये सारा चीज़ अगर रखा गया, हर तरीके का इन्फॉर्मेशन को अगर अच्छे तरीके से बैंकिंग कंपनीज, इंस्टीट्यूशन और इंटरमीडिएरीज की रखी गई है तो उसको भी यहाँ पे देखा जा सकता है। क्रॉस बॉर्डर मनी लॉन्ड्रिंग है, इट मनी इट मीन्स कि आप समझिए कि यहाँ के जो इंडियंस हैं, मान लीजिए गल्फ़ कंट्रीज़ में जा रहे हैं, वहाँ पे कुछ क्राइम एक्टिविटीज़ करके वो लोग वहाँ से ब्लैक मनी लेकर आ रहे हैं और वापस लेकर आ रहे हैं, ब्लैक मनी कमा कर वापस लेकर आ रहे हैं इंडिया, और इंडिया में किसी गलत तरीके से ब्लैक मनी को वाइट मनी में कन्वर्ट कर रहे हैं। तो ये भी अगर चीज़ें हो रही है तो इसको भी इसमें इंक्लूड किया गया है। यानी कि यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट को अलाउ किया गया है कि वो एक एग्रीमेंट में जा सकते हैं, यानी कि किसी भी कंट्रीज़ के गवर्नमेंट के साथ वो एग्रीमेंट कर सकते हैं। अगर इंडिया के बाहर उनको यहाँ पे ये इस तरीके का prevention of money laundering act को लेकर अगर कोई भी प्रोविजन को इन्फोर्स करानी है तो साथ ही इन्फॉर्मेशन को एक्सचेंज भी करना है, जिससे कि कोई भी अपराध जो है ना उसको हम लोग रोक पाएंगे इस कानून के अंदर। मान लीजिए आप कोई भी इंसान अगर गल्फ़ कंट्रीज़ जाते हैं, ईरान इराक अगर जाकर वहाँ से अगर गलत तरीके से क्राइम करके अगर कोई पैसा कमा रहे हैं और वो वापस आ रहे हैं इंडिया में, और इंडिया में आकर अगर वो इस तरीके का ब्लैक मनी को वाइट मनी में कन्वर्ट कर रहे हैं तो उस पर अगर कहीं कहीं पे भी अगर शक हो रहा है तो क्या होगा कि हमारी जो सेंट्रल गवर्नमेंट है ना वो गल्फ़ कंट्री से इराक ईरान जो है उनसे कांटेक्ट करेगी, उनसे पूछने का कोशिश करेगी कि क्या ऐसा कुछ एक्टिविटीज़ हुआ है, हमारे इंडियंस वहाँ गए थे तो उनके द्वारा क्या क्या काम किया गया। तो सारी इन्फॉर्मेशन क्या होगा ना कि वहाँ के गल्फ़ कंट्रीज़ के जो गवर्नमेंट है वो हमारे गवर्नमेंट को इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करेगी, फिर उससे हम लोग क्रॉस एंड चेक करेंगे और फिर अल्टीमेटली ये पता चल ही जाएगा कि उन्होंने किस तरीके से पैसे कमा कर आए। तो ये काम भी यहाँ पे किया जाएगा। साथ ही स्पेशल कोर्ट है। अब स्पेशल कोर्ट तो हर एक कानून के अंदर बनाने का आप लोग देख रहे हो एक ज़रिया चल रहा है, बट बन कहाँ रहा है, आप लोग ग्राउंड लेवल पर आकर देखोगे ना तो बहुत ही बुरी स्थिति है। तो स्पेशल कोर्ट है, यहाँ पे कहा गया है कि नंबर ऑफ स्टेट और जो यूटीज़ है उनको यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा ऑर्डर दिया जाएगा कि वो यहाँ पे ट्रायल को कंडक्ट कराने के लिए एक स्पेशल कोर्ट भी बना सकते हैं, यानी कि मनी लॉन्ड्रिंग की जो भी अपराध है उसको यहाँ पे ट्रायल को कंडक्ट करने के लिए यहाँ पे स्पेशल कोर्ट भी बनाया जाएगा। साथ ही यहाँ पे एक थ्री मेंबर एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी भी यहाँ पे फॉर्म की जाएगी, जो कि जो भी मैटर है, यानी कि यहाँ पे अगर प्रॉपर्टी को कॉन्फिस्केट करना है या फिर अटैच करना है इस कानून के अंदर, ये सारी मैटर को डील करने के लिए यहाँ पे थ्री मेंबर एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी बनाई जाएगी, इसका भी यहाँ पे प्रावधान है। तो मिला जुला कर आप लोग देख रहे हो कि इस कानून में क्या बातें रखी गई है। सबसे पहले तो यहाँ पे डिफाइन किया गया है कि ऑफेंस ऑफ प्रोसीड क्राइम किसको कहेंगे, प्रोसीड ऑफ क्राइम किसको कहेंगे। साथ ही यहाँ पे आपका जो है एक क्रॉस बॉर्डर एक्सचेंज भी रखा गया है कि क्रॉस बॉर्डर इंफॉर्मेशन एक्सचेंज किया जाएगा। साथ ही यहाँ पे आपका स्पेशल कोर्ट का भी प्रोविजन है। साथ ही यहाँ पे आपका कुछ ऑब्लिगेशन है जो कि बैंकिंग कंपनीज में है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में है, साथ ही साथ यहाँ पे इंटरमीडिएरी से है। और यहाँ पे थ्री मेंबर कमेटी बनाने की, अथॉरिटी बनाने की भी बात की जा रही है। अगर किसी भी तरीके का प्रॉपर्टी पकड़ा जाता है तो उसको कैसे कॉन्फिस्केट करना है और कैसे उसको अटैच करना है, तो इन दोनों फंडे पे काम करने के लिए यहाँ पे थ्री मेंबर अथॉरिटी बनाई जाएगी। तो इतना प्रोविज़न है हमारे इस कानून के तहत, इतना आप लोग को पता होना चाहिए।
अब आते हैं नेक्स्ट कानून है यहाँ पे special protection group amendment act. तो ये special protection group amendment act 2019 की है, जिसको दोनों हाउसेज से पास कर दिया गया है। तो दोनों हाउसेज से पास कर दिया गया है, अब ये प्रेसिडेंट के पास जाएगा, प्रेसिडेंट अगर इसमें हामी भर देंगे तो ये तो कानून ऐसे भी बन चुका है। तो की अमेंडमेंट देखिए, की अमेंडमेंट क्या है कि इसमें जो पहले वाली यहाँ पे आपका जो कानून है स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप एक्ट 1988, इसको अमेंड किया गया है। और स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप जो है ना वो यहाँ पे कुछ रिकमेंडेशन बीरबल नाथ कमेटी 1985 के तहत यहाँ पे दिया गया था, तो इनकी कमेटी की रिकमेंडेशन के द्वारा यहाँ पे कानून बनी थी। अब यहाँ पे स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप आती है, ये कंटिन्यू किया गया। इसके अंदर क्या है ना कि स्पेशल प्रोटेक्शन है, यानी कि एक तरीके का सिक्योरिटी प्रोटेक्शन यहाँ पे प्रोवाइड किया जाता है जितने भी बड़े दिग्गज होते हैं हमारे कंट्री के, जैसे प्राइम मिनिस्टर हो गए या फिर इनके इमीडिएट फैमिली के कोई मेंबर है जो कि इनके साथ रहते हैं उनके ऑफिशियल रेसिडेंस में, तो उनको एक खासा तरीके का यहाँ पे प्रोटेक्शन दिया जाता है। साथ ही यहाँ पे सिक्योरिटी प्रोवाइड किया जाता है जो हमारे पुराने प्राइम मिनिस्टर भी है, जैसे कि आज के डेट में आप लोग मनमोहन जी को देख लो, प्रणब मुखर्जी जी को देख लो, तो ये सारे जो है ना, प्रणब मुखर्जी तो हमारे प्रेसिडेंट भी हो गए, तो ये सारे जो जितने भी प्रेसिडेंट को भी दिया जाता है, लेकिन प्राइम मिनिस्टर की यहाँ पे बात हो रही है तो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर को भी यहाँ पे सिक्योरिटी दी जाती है, उनके इमीडिएट फैमिली मेम्बर को भी दी जाती है। और ये कब तक, जो पुराने वाले हमारे प्राइम मिनिस्टर है ना, जैसे कि जस्ट यहाँ से आपके ये मोदी जी के पहले जो थे वो यहाँ से निकले और फिर मोदी जी आए, तो पहले वाले जो मनमोहन जी थे उनको अगला जो पाँच साल है उस तक तक अगला पाँच साल तक उनको यहाँ पे सिक्योरिटी प्रोवाइड किया जाएगा। तो ये चीज़ है इसमें। अगर ये आपका स्पेशल प्रोटेक्शन जो ग्रुप सिक्योरिटी है ये अगर किसी फॉर्मर पहले के जो प्राइम मिनिस्टर है उनसे अगर विड्रॉ कर लिया गया तो it will also be withdrawn from his immediate family member, यानी कि अगर उनको मिलता है, यानी कि यहाँ पे बात यही है कि अगर उनके प्राइम मिनिस्टर को यहाँ पे आपका प्रोटेक्शन दिया जा रहा है तो उनके फैमिली को भी दिया जाएगा। अगर ये फॉर्मर पहले के जो प्राइम मिनिस्टर है उनके उनसे ये प्रोटेक्शन छीन लिया जाए, जैसे मनमोहन जी से अगर ये प्रोटेक्शन हटा लिया जाए तो उनकी इमीडिएट फैमिली से भी ये प्रोटेक्शन हट जाएगा। तो ये बातें इसमें रखी गई है। लेकिन हाँ, कमेटी यहाँ पर आपका इंपॉर्टेंट है, कमेटी ध्यान रखना है, बीरबल नाथ कमेटी, इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। बीरबल नाथ कमेटी किस चीज़ से रिलेटेड है ये पूछ लिया जाएगा, तो ये स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप से रिलेटेड है। अब आते हैं सिक्योरिटी इश्यूज देखते हैं जो कि नॉर्थ ईस्ट वाले स्टेट में बहुत ज़्यादा होता है। सबसे पहले बोडो पीस एकॉर्ड देखते हैं। तो बोडो पीस एकॉर्ड क्या है? बोडो पीस एकॉर्ड एक ट्राईपार्टाइट एग्रीमेंट है। ट्राईपार्टाइट एग्रीमेंट कहने का मतलब है कि यहाँ पे तीन ग्रुप इंक्लूड है, चाहे ये तीन ऑर्गेनाइजेशन हो सकते हैं, तीन गवर्नमेंट हो सकती है, तीन एसोसिएशन हो सकती है। तो यहाँ पे आपके तीन लोग यहाँ पे इंक्लूड है इस एग्रीमेंट में, इसलिए हम लोग इसको ट्राईपार्टाइट एग्रीमेंट कहते हैं। तो ये तीन ट्राईपार्टाइट एग्रीमेंट जो है यहाँ पर सेंटर और असम गवर्नमेंट, क्योंकि बोडो असम में है तो असम गवर्नमेंट और साथ ही banned Assam based insurgent group National Democratic Front of Bodoland है, जिसको साइन किया गया था twenty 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 seventh of January twenty twenty में, जिसमें कि पीस लाने की बात की गई है, यानी कि शांति लाने की बात की गई है Bodo dominated area in Assam में। बोडोज क्या है? बोडोज आप देखिए ट्राइब है, तो ट्राइब से भी रिलेटेड क्वेश्चन UPSC में बहुत पूछा जाता है। तो एक आपका ये इंपॉर्टेंट एरिया हो गया। बोडो क्या है? बोडो एक ट्राइबल कम्युनिटी है आसाम में, जिसमें कि फाइव टू सिक्स परसेंट अगर आप लोग आसाम की स्टेट पॉपुलेशन देखोगे तो उसमें से five to six percent Bodo tribal community है। अब यहाँ पे आपका National Democratic Front of Bodoland है, जो कि एक इथनिक इंसर्जेंट ऑर्गेनाइजेशन है, जो कि 1986 में बनी थी और ये अपना खुद का डिमांड कर रही थी कि उसको यहाँ पे बोडो एथनिक ग्रुप चाहिए और इनको अपना एक इंडिपेंडेंट स्टेट चाहिए जो कि बोडो एथनिक ग्रुप के लिए है और इसको रखा गया था नाम बोडोलैंड। तो बोडोलैंड करके वो ये डिमांड कर रहे थे और डिमांड उनका कब से था? तो 1986 से था। कब जाके मिला उनको? 2020 में मिला। काफ़ी लंबा सफ़र और काफ़ी लंबा उनको जो है स्ट्रगल करना पड़ा। अब इस हाईलाइट की, इस एग्रीमेंट की हाईलाइट देखिए सबसे पहले। तो विलेजेस जो यहाँ पे बोडोज़ के द्वारा डोमिनेट किए जाते हैं, आज की डेट में क्या है ना, बी टी ए डी के बाहर है, तो ये इसको भी इंक्लूड किया जाएगा और साथ ही जो नॉन बोडो पॉपुलेशन है उनको यहाँ पे एक्सक्लूड किया जाएगा। अब यहाँ पे मैप दिया गया है तो मैप में देख लीजिए। बोडोलैंड जो बनाने की बात की जा रही है, सबसे पहले तो ये पूरी आसाम है, आसाम की टेरिटरी है यहाँ पे, तो ये पूरी आसाम है। इसमें भी आप लोग देख लो कि नॉर्थ आसाम में यहाँ पे चार डिस्ट्रिक्ट है जिसको मिला के यहाँ पे बोडोलैंड बनाने की बात की जा रही है। ये है आपका खाकराजर, खाकराजर और है चिरांग, बाक्सा और उदलगिरी, उदलगुरी। तो ये चार आपका डिस्ट्रिक्ट है जिसको कि मिला के यहाँ पे आपका बोडोलैंड बनाया जाएगा। ये ब्रह्मपुत्र रिवर के ऊपर में है, क्या पता आपका स्टेटमेंट बन जाए कि ब्रह्मपुत्र रिवर के आपके नीचे है यहाँ पे बोडोलैंड का टेरिटरी, तो नहीं, ये ऊपर है नदर्न आसाम में। तो ये तो आप लोग देख लिए। तो यहाँ पे यही बात की जा रही है कि जो भी विलेज में इस जगह पे आपके जो भी बोडोलैंड यानी कि बोडो ट्राइबल कम्युनिटी के लोग हैं वही यहाँ पे रहेंगे, नॉन बोडो यहाँ पे नहीं रहेंगे। जो भी बोडो इस हिल में है उनको यहाँ पे स्केड्यूल हिल ट्राइबल स्टेटस भी दिया जाएगा। बोडो के पास यहाँ पे देवनागरी स्क्रिप्ट है तो उनको भी एसोसिएट किया जाएगा उनकी ऑफिशियल लैंग्वेज जैसा, और ये इंटायर आसाम में भी हो सकता है। बी टी ए टी की बात करें तो उनको अब यहाँ पे बोडोलैंड टेरिटोरियल रीजन कहा जाएगा और यहाँ पे आपका एग्जीक्यूटिव, एडमिनिस्ट्रेटिव, लेजिस्लेटिव और फाइनेंशियल पावर भी होगी इनके पास। पंद्रह सौ से ज़्यादा आर्म्ड कैडर्स जो है वो यहाँ पे आपका एब्ज्योर है वॉलेंस से और ज्वाइन मेन स्ट्रीम करेगी, यानी कि पंद्रह सौ आर्म्ड कैडर जो है वो भी यहाँ पे मेन स्ट्रीम को ज्वाइन करेगी। एक स्पेशल डेवलपमेंट पैकेज रखा गया है पंद्रह सौ करोड़ का, वो यहाँ पे तीन साल के लिए इसको प्रोवाइड किया जाएगा। तो बोडोलैंड बनाने की बात हो गई है तो ये बहुत ही अच्छी बात है। अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि इसको क्या कहा जाता है, बोडोलैंड टेरिटोरियल ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट, लेकिन अब ये कन्वर्ट हो गई है आपकी किसमें, तो ये है बोडो बोडोलैंड टेरिटोरियल रीजन में, तो इसको बोडोलैंड टेरिटोरियल रीजन कहते हैं। अब यहाँ पे देख लेते हैं बोडोलैंड टेरिटोरियल काउंसिल के बारे में। यहाँ पे पीस एग्रीमेंट के लिए जो कि 2003 में आई थी, तो बोडोलैंड टेरिटोरियल काउंसिल जो है बनाई गई थी और यहाँ पे टोटल 46 मेंबर है। 40 इलेक्ट होकर आते हैं, 6 यहाँ पे गवर्नमेंट के द्वारा, गवर्नर के द्वारा, आसाम स्टेट के जो गवर्नर है उनके द्वारा नॉमिनेट होकर आते हैं। यहाँ पे legislative, administrative, executive, financial power है, वो भी 40 पॉलिसी एरिया से भी ज़्यादा है और कहाँ है तो बोडोलैंड टेरिटोरियल एरिया डिस्ट्रिक्ट में।
अब यहाँ पे बोडो बोडोलैंड टेरिटोरियल एरिया डिस्ट्रिक्ट में आप लोग देख रहे हो कि चार डिस्ट्रिक्ट है। ये है खकराजर, बक्शा, चिरांग और उदलगुरी है। साथ ही इसका फ़ंक्शन जो भी है वो सिक्स स्केड्यूल के अंदर रखेगा। तो यहाँ पे आप लोगों को कॉन्स्टिट्यूशन में पता है कि ट्वेल्व स्केड्यूल पूरी है। ट्वेल्व स्केड्यूल में से आप लोग देखोगे कि सिक्स स्केड्यूल है। सिक्स स्केड्यूल में एक्सक्लूसिवली फोर स्टेट के बारे में रखा जाता है कि जो फोर स्टेट की आपकी फोर्थ यहाँ पे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट है जिसकी एडमिनिस्ट्रेटिव जो है वो यहाँ पे ऑटोनोमस है। तो कौन कौन सी फोर है? यहाँ पे आपका है आसाम है, यहाँ पे आपकी हो गई मेघालय, मिज़ोरम और त्रिपुरा। तो ये है आपकी चार स्टेट जिसको कि यहाँ पे एक्सक्लूसिवली आर्टिकल स्केड्यूल सिक्स में रखा गया है और बाकी की जो यहाँ पे आपकी स्केड्यूल एरिया है उसको फिफ्थ में फिफ्थ स्केड्यूल में रखा गया है। तो फिफ्थ और सिक्स स्केड्यूल में यही आपकी कंफ्यूजन होती है, तो ये चीज़ें आपको क्लियर करनी है। तो इसका जो भी फंक्शन है और काम है, यानी कि बोडोलैंड टेरिटोरियल काउंसिल का जो भी फंक्शन है वो कहाँ से ये कर रहे हैं, जो भी प्रोविजन सिक्स स्केड्यूल में रखा गया है हमारे संविधान में उसके अकॉर्डिंग ये यहाँ पे फंक्शन कर रहे हैं। ठीक है, तो पहले तो ये बोडोलैंड के बारे में पढ़ लिए। अब इसी के साथ आपका नी नागा पीस टॉक भी हुआ है, यानी कि नागालैंड में भी कई सालों से इस तरीके का शांति फैला हुआ था, तो उसको भी यहाँ पे आप शांति दिया गया है। तो जो अक्टूबर है थर्टी वन, ये डेडलाइन है जो कि यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा सेट किया गया था, जिसमें कि नागा पीस टॉक को कंक्लूड करना है और यहाँ पे जो भी इनकी प्रॉब्लम है उसको यहाँ पे देखना है। तो सेकेंड भी ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नागा कॉन्फ्लिक्ट देख लेते हैं, नाइनटीन फोर्टी सिक्स की बात करते हैं। यहाँ पे आपका नागा काउंसिल, नेशनल काउंसिल इसका फॉर्मेशन हुआ था और ये जो काम कर रही थी ये अंगामी जापू फिजो के अंडर में ये काम कर रही थी, जिसमें कि नागालैंड को as a independent state declare किया गया था फोर्टीन ऑफ अगस्त 1947 को। और 1975 में क्या हुआ, एक सेक्शन है नागा नेक्स्ट नेशनल काउंसिल का लीडर का, जो कि यहाँ पे शिलोंग अकॉर्ड को साइन किए थे, जिसमें कि कुछ जो सेक्शन है नागा नेशनल काउंसिल की और नागा फेडरल गवर्नमेंट की, वो यहाँ पे एग्री की थी कि वो यहाँ पे आर्म्स वगैरह जितनी भी है वो यहाँ पे गिव अप कर देंगे। और एक ग्रुप है वो रिफ्यूज़ हो गए थे कि वो यहाँ पे शिलोंग अकॉर्ड को साइन नहीं करेंगे और उन्होंने अपना क्या बनाया एक group national socialist council of Nagaland, जो कि नाइनटीन एटी में बनी। फिर 1988 में क्या हुआ कि यहाँ पे आपका जो national socialist council of Nagaland है वो दो भाग में बट गई। पहला तो यहाँ पे आपका N C N S C N I M में बट गई और यहाँ पे के में बट गई। तो ये दो तरीके में बट गई, यानी कि ये जो है N S C N national socialist council of Nagaland, ये आपका एक I am में बट गई और इसाक मुविया और एक है के में, यानी कि कलकलांग में ये बट गई। 2015 में क्या हुआ कि ये जो आपका है इसाक मुविया, ये जो है जो नागा सोवरनिंग सोवरनिटी का जो आइडिया था वो इसको गिव अप कर दी और एग्री हो गई कि ठीक है इंडियन फेडरेशन के साथ वो सेटलमेंट करेगी। लेकिन इसका जो डिमांड था, सॉरी इसी का जो डिमांड था, इसके डिमांड के बारे में आप देखते हैं यहाँ पे क्या है कि एक ग्रेटर नागालिज्म बनाने का, जिसमें कि सारे जो कंटीजियस नागा इनहेबिटेड एरिया है साथ ही नागालैंड के साथ वो एरिया ये बनाना चाह रहे थे। और इसमें क्या है कि बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट ऑफ आसाम को भी इंक्लूड किए, अरुणाचल को भी और मणिपुर को भी, जो कि एक लार्ज ट्रैक थी।
जिसमें से एक म्यांमार का भी एक लार्ज ट्रैक यहाँ पे देखने को मिलेगा। आइए पहले मैप में देख लेते हैं जिससे कि आप लोग बेटर समझ पाओगे कि नागालैंड की कहाँ की हम लोग बात करें। अब इसमें तो आप लोग को समझने को आया, रुकिए मैं दिखाती हूँ। अब इस मैप में देखिए आपकी कंसेप्ट ज़्यादा अच्छे से क्लियर होगी। यहाँ पे क्या है कि ये है नागालैंड, ठीक है। नागालैंड में जो है यहाँ पे आप लोग देखो कि म्यांमार से इंटरनेशनल बाउंड्री टच हो रही है। इस साइड साउथ में देखिएगा तो मणिपुर है, नॉर्थ में देखिएगा तो यहाँ पे आपकी अरुणाचल प्रदेश है और वेस्ट में देखिएगा तो ये आसाम है। तो ये तीन स्टेट है जैसे कि इसको भी इंक्लूड करने के बारे में बात किया जा रहा था और यहाँ पे म्यांमार से ये कंट्री टच हो रही है। मीन्स हमारी जो है इंडिया इंडिया की जो बाउंड्री है वो यहाँ पे म्यांमार से भी टच होती है। अब म्यांमार से कौन कौन सी यहाँ पे हमारी नॉर्थ ईस्ट की स्टेट टच होती है, तो यहाँ पे सबसे पहले अरुणाचल प्रदेश है, फिर नागालैंड है, फिर मणिपुर है, फिर मिजोरम है। ओके, तो ये कंफ्यूज मत होइएगा। साथ ही ये बांग्लादेश के साथ भी यहाँ पे बाउंड्री टच करती है। तो अभी तो हम लोग इसके बारे में बात किए। इससे पहले जो अभी हम लोग बात कर रहे थे बोडोलैंड की बात कर रहे थे जो कि आसाम की बात है, तो बोडोलैंड यहाँ पे कुछ बनाने की बात की जा रही है, ठीक है। अब ये नासा नागा की पीस एकॉर्ड है तो इसके बारे में भी देख लेते हैं। तो बात हम लोग क्या कर रहे थे कि यहाँ पे आ गई एन एस सी एन, इसमें आपका दो पार्ट में ये डिवाइड हुआ। पहला है I am यानी कि इसका था इशाक मोविया और दूसरी है के कापलांग, ठीक है। तो इसका इनका डिमांड था कि एक ग्रेटर नागालिज्म होनी चाहिए। इसमें कौन कौन सी एरिया हो, कुछ एरिया यहाँ पे आपकी आसाम की भी इंक्लूड है, कुछ अरुणाचल की भी, कुछ मणिपुर की भी और यहाँ पे आपकी म्यांमार की भी कुछ एरिया इसको इंक्लूड की गई है। के का मानना था ना कि ये जो ये टॉक हो रही थी ये इसके अगेंस्ट में थे, ये नहीं चाहते थे, ये वॉयलेंट मेथड जो था यानी कि मार काट वाला जो मेथड था ये उसी को अपना रहे थे। ये थोड़ा सा नरम हो गई और ये आपका अभी भी गर्म है। तो ये जो डेडलॉक है गवर्नमेंट और जो national socialist council of Nagalism के बीच में, यानी कि इनके बीच में और गवर्नमेंट ऑफ गवर्नमेंट के बीच में, इनके बीच में जो आपका डेडलॉक था ये आपका सेपरेट नागा जो फ्लैग बनाने का और कॉन्स्टिट्यूशन बनाने का, ये इशूज़ जो है आपका भी एक फाइनल एग्रीमेंट को होल्ड करके रखी थी। क्योंकि यहाँ पे अगर national socialist council of Nagaland की बात कर रहे हैं तो इसमें दो ग्रुप था, दोनों अग्री होंगे तभी तो ये जो नासा पीस टॉक है ये आपका सक्सेसफुल हो पाएगा। और नागालैंड का यहाँ पे डिमांड था कि उनका अलग से एक फ्लैग हो, उनका अलग से कॉन्स्टिट्यूशन हो, same as Jammu and Kashmir जैसा उनका अलग का कॉन्स्टिट्यूशन था, उनका अलग का फ्लैग था। हालांकि अब 370 आर्टिकल्स को हटाकर वो सारी चीज़ें बंद हो गई है, लेकिन ऐसा ये भी करना चाह रहे थे, तो ये तो इसको अपोज कर रहे थे, ये इसके आपकी सहमति में थे, तो इसलिए यहाँ पे ये जो आपका फाइनल एग्रीमेंट निकल के नहीं आ पा रहा था, प्रॉब्लम ये थी। तो लेकिन अब यहाँ पे ठीक है, चलिए जो भी है जो भी है अब ठीक है, फाइनली यहाँ पे आपका नागा पीस टॉक हो चुका है। तो बाकी आप लोग को स्टोरी पता होना चाहिए कि स्टोरी क्या हुआ। अब आते हैं थर्ड है Kuki Naga militant sign pact. हम लोग इसको पढ़े थे शायद जनवरी की मंथ में था ना, ये सारी आर्टिकल्स बैक टू बैक उसी में थे। तो Kuki Naga militant sign pact है। रिसेंटली फर्स्ट टाइम ऐसा है कि नागा नेशनल पॉलिटिकल ग्रुप है और कुकी नेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जिन्होंने एक जॉइंट डिक्लेरेशन साइन करी है कि वो एक साथ काम करेंगे और एक सेपरेट नेगोशिएबल पॉलिटिकल सेटलमेंट होगी, वो भी यूनियन ऑफ इंडिया के साथ। तो नागा के समय नागा ट्राइब के बारे में समझ गई, वो नागालैंड की है, लेकिन ये कुकी ट्राइब एक नई निकल कर आई। तो कुकी ट्राइब है क्या? ये भी एक एथनिक ग्रुप है जो कि आपका कहाँ कहाँ है, नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में है, नॉर्थ वेस्ट बर्मा में है और चित्तौंग हिल ट्रैक में जो कि बांग्लादेश की है।
नॉर्थ ईस्ट इंडिया में देखोगे तो ये आपके सारे स्टेट में प्रेजेंट है, लेकिन अरुणाचल प्रदेश में नहीं है। तो हम लोग नॉर्थ ईस्ट की जो स्टेट देख रहे थे तो इसमें आप लोग देखोगे कि ये पूरी नॉर्थ ईस्ट की स्टेट है, जैसे कि यहाँ पे आपकी मेघालय हो गई, असम है, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, ओके। तो ये नॉर्थ ईस्ट की स्टेट है, लेकिन यहाँ पे आपकी अरुणाचल प्रदेश को छोड़कर कुकी ट्राइब्स जो है वो आपको मेघालय, असम, नागालैंड, मणिपुर, त्रिपुरा और मेघालय में भी, मिजोरम में भी देखने को मिलेंगे, ओके। तो ये याद रखना है। अभी हम लोग क्या देखें, नागा देखें जो कि नागालैंड की थी, और बोडो देखें जो कि आसाम की थी, लेकिन अब हम लोग थर्ड देख रहे हैं कुकी। कुकी याद रखना है कि अरुणाचल प्रदेश में नहीं है, बाकी सारे स्टेट में है। इंपॉर्टेंट फेस्टिवल अगर हम लोग देख ले कुकी ट्राइब्स का तो ये है छावांग कुट और छापछार कुट, तो ये भी ध्यान रखना है। अब नागा ट्राइब्स के बारे में भी देख लेते हैं। यहाँ पे बहुत सारे इंडिविजुअल है, एथनिक ग्रुप भी है जो कि north eastern part of India से एसोसिएटेड है, नॉन नॉर्थ वेस्टर्न म्यांमार से है, म्यांमार से, और साथ ही साथ यहाँ पे नागालैंड, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश और आसाम में है नागा ट्राइब्स आपको देखने को मिलेगा। और भी रीजन में है, ऐसा नहीं कि ये पर्टिकुलरली एसोसिएटेड है नागालैंड से भी, इसके अगल बगल वाले से भी ये आपके एसोसिएटेड है, क्योंकि आपका जो I am था यानी कि एन एस नेशनल सोशलिस्ट, ये आपका जो काउंसिल ऑफ नागालैंड थी, इसमें से जो I am था ना, I am का डिमांड था कि यहाँ पे जो आपके अगल बगल वाले जो स्टेट है उसको भी यहाँ पे इंक्लूड किया जाए। तो इसलिए यहाँ पे आपका नागा ट्राइब्स कहाँ कहाँ है, तो नागालैंड में भी है, मणिपुर है, अरुणाचल प्रदेश और आसाम में भी है। प्रोमिनेंट अगर नागा ट्राइब्स की बात करूँ तो ये कौन कौन है, अंगामी, ए ओ और यहाँ पे छासिंगांग और कोयांग। तो ये भी ध्यान रखना, पूछ लिया जाएगा कि कहाँ के है, तो ये नागा ट्राइब की है। डिस्टिंक्टली काफ़ी फेमस है अपने रिचुअल प्रैक्टिस के लिए। हेड हंटिंग ये बहुत ही करते हैं और ये प्रिवलेंट है हमारे ट्राइबल वॉरियर में जो कि नागालैंड में है। नागा मेन की क्लोथिंग की बात करूँ तो काफ़ी अलग है। कोनियल रेड हेड गियर होता है और ये काफ़ी डेकोरेटेड है वाइल्ड बोर कैनाइन टिथ से, और वाइट ब्लैक जो हॉर्नबिल फेदर्स है उनसे ये इनका जो है टोपी वगैरह बहुत ही अच्छे से ये आपका डिज़ाइन किया हुआ रहता है। इंपॉर्टेंट फेस्टिवल अगर हम, हम लोग इनका देखें तो ये तो पता नहीं क्या लिखी हुई है, लेकिन हॉर्नबिल फेस्टिवल आप लोग ध्यान रख सकते हो जो कि नागा ट्राइब्स का ही है, और ये तो एक अलग ही लैंग्वेज है, आप लोग इसको देख लीजिएगा, ओके। अब आते हैं एन एन पी जी और के एन ओ के बारे में देख लेते हैं। यानी कि यहाँ पे जो आपका नागा ट्राइब्स के बारे में बताया जा रहा है, ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ये एक अम्ब्रेला बॉडी है, इसमें सेवन नागा मिलिटेंट आउटफिट्स है जो कि कुछ बातें रखती है, यानी कि सेंटर के साथ अगर बात करती है। और ये कब से हो रहा है, 2017 से। ये जो ग्रुप है ये 2019 में अनाउंस की गई थी और रेडी है कि ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ जो भी डील है उसको साइन करेगी। इस ग्रुप की बात करूँ तो यहाँ पे आपका नेशनल जो सोशलिस्ट काउंसिल ऑफ नागालैंड है वो है, साथ ही यहाँ पे जो national socialist council of Nagaland reformation है, कांगो भी है, नागा नेशनल काउंसिल भी है और दो यहाँ पे फैक्शन भी है, फेडरल गवर्नमेंट ऑफ नागालैंड भी है। तो इसके अंदर सब आते हैं जिसको एक हम ग्रुप कहते हैं। अगर यहाँ पे कुकी नागा ऑर्गेनाइजेशन के बारे में देखें तो ये वन ऑफ द दो अम्ब्रेला बॉडीज़ हैं जो कि 17 कुकी मिलिटेंट आउटफिट की है और आज की डेट में जो है ये आपका पीस टॉक कर रही है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ। जो डिमांड है इस ग्रुप का ये है कि एक सेपरेट अलग से territorial council for Kuki land होना चाहिए और कहाँ पे होना चाहिए तो बेसिकली मणिपुर की होनी चाहिए। तो ये भी ध्यान रखना है कि बेसिकली ये लोग मणिपुर के लिए फाइट कर रहे हैं, तो इसका भी ध्यान रखना है। अब आते हैं ऑपरेशन सनराइज टू।
मैं आज आप लोग से क्या क्वेश्चन पूछी हूँ, ऑपरेशन इंसानियत, तो वो बताना कि वो किसके लिए थी। अब ये है ऑपरेशन सनराइज़ टू। तो यहाँ पे इंडिया और म्यांमार के जो आर्मीज़ है वो यहाँ पे एक ऑपरेशन सनराइज़ टू को कैरी किए थे, वो भी रिस्पेक्टिव बॉर्डर एरियाज़ में। तो ऑपरेशन सनराइज़ टू है क्या? ये जो आर्मीज़ है ये कोऑर्डिनेट किए थे एक दूसरे को और यहाँ पे कुछ कैंप को बस्ट करने के लिए जो कि मिलिटेंट आउटफिट की है, जैसे कि यहाँ पे कमतापुर लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन की, national socialist council of Nagaland की, साथ ही यहाँ पे ये कालपल कापलांग वाली जो थी ना, के वाली, इसको भी यहाँ पे बस्ट करना है। United liberation front of Assam है और साथ ही साथ national democratic front of Bodoland है। तो इनके कैंप को यहाँ पे बर्स्ट करने के लिए इस तरीके का आपका यहाँ पे एक ऑपरेशन चलाया गया था। तो जो फर्स्ट फेज़ है ऑपरेशन सनराइज़ का वो फरवरी 2019 में ही चलाया गया था। साथ ही यहाँ पे इंडो म्यांमार बॉर्डर में और इंडो म्यांमार बॉर्डर के साथ, जिसमें कि नंबर ऑफ़ कैंप्स जो कि north east based militant group के थे उनको बर्स्ट कर दिया गया था। अब आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल में जो कि है नो फर्स्ट यूज़। अब यहाँ पे हम लोग नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं जो कि है नो फर्स्ट यूज़ डॉक्ट्रिन। तो नो फर्स्ट यूज़ डॉक्ट्रिन ये इंडिया की थी। तो अब देखते हैं कि इसमें क्या चेंजेस की जा रही है, क्यों ये टॉपिक न्यूज़ में है। तो यूनियन डिफेंस मिनिस्टर जो है, डिफेंस मिनिस्टर, उन्होंने इनका कहना है कि इंडिया रिजर्व कर रखी है जो right to change its policy है। इट मीन्स कि इंडिया की ये पॉलिसी थी नो फर्स्ट यूज़ पॉलिसी, तो इसको अब यहाँ पे चेंज किया जाएगा, वो भी फ्यूचर सर्कमस्टांसेस के बेसिस पे। तो ये नो फर्स्ट यूज़ पॉलिसी एक तरीके का प्लेज है, जैसे कि आप लोग भी स्कूल में प्लेज लेते होंगे कि India is my country and all Indians are my brothers and sisters. तो उस तरीके का जो नो फर्स्ट यूज़ पॉलिसी है, तो ये भी एक तरीके का प्लेज है जो कि हमारे कंट्री के द्वारा लिया गया था कि हम लोग यहाँ पे न्यूक्लियर वेपन को पहली बार इस्तेमाल नहीं करेंगे। हम लोग जो न्यूक्लियर वेपन का एक तो हम लोग क्या किए कि एनपीटी के मेंबर भी नहीं हैं, क्योंकि हम लोग चाहते हैं कि हम लोग जो है न्यूक्लियर वेपन को अपने कंट्री में रखें, क्योंकि हमारे दोनों तरफ कौन है, तो हमारे दो तरफ जो है हमारे दो बेस्ट फ्रेंड है। एक तो चाइना है जो हमारा समय समय पर खबर लेते रहता है, उससे भी बड़ा जो बेस्ट फ्रेंड है वो हमारे यहाँ पे पाकिस्तान है, जो कि हम लोग से इतना ज़्यादा प्यार करता है कि हमारे बिना वो रह ही नहीं सकता। और एक महीने में दो महीने में अपनी प्रेजेंस को वो लोग जो होते हैं ना कि प्रेजेंस को वो लोग फील कराते रहते हैं कि हम लोग तुम्हारे अगल बगल ही है, तुम लोग चिंता मत करो। तो इस तरीके का दो हमारे बेस्ट फ्रेंड है। अब इन दोनों बेस्ट फ्रेंड को टैकल करने के लिए हमें क्या है कि न्यूक्लियर वेपन रखना पड़ता है, क्योंकि जब ये लोग अटैक करेंगे तो हम लोग को भी तो अटैक करना है, चुपचाप तो बैठना है नहीं। तो इसके लिए हम लोग एनपीटी को साइन नहीं किए और साथ ही साथ क्या किए कि इसके अलावा हम लोग एक बड़ा अच्छा खेल खेले। हम लोग बोले कि हम लोग नो फर्स्ट यूज़ पॉलिसी जो है इसका प्लेस ले लेते हैं कि हम लोग पहली बार अपने मन से तो जब ऐसा नहीं लगे कि चलो यार पाकिस्तान वाले हम लोग को भूल रहे हैं तो हम लोग भी थोड़ा याद कर लेते हैं, उनके ऊपर थोड़ा बमबारी कर ले। तो इस तरीके का काम हम लोग नहीं करेंगे। वो लोग जब हम लोग को याद करेंगे तो हम लोग उनको रिस्पॉन्ड करेंगे, हम लोग भी खत भेजेंगे उसको, है ना। तो इस तरीके का हमारा यहाँ पे प्लेस था, तो इसलिए हम लोग इस तरीके का पॉलिसी रखे थे। तो ये इंडिया की पॉलिसी है। अब इंडिया ने अडॉप्ट कर ली नो फर्स्ट यूज़ पॉलिसी, और ये कब किए थे हम लोग, पोखरान जो सेकंड टेस्ट हुआ था ना 1998 में, तो इसके बाद हम लोग किए थे। अब ये तो सेकंड टेस्ट है, आप लोग को बताना है कि पोखरान की फर्स्ट टेस्ट कब हुई थी और कहाँ हुई थी। अब इसके ऊपर तो एक मूवी भी बन चुकी है, आई थिंक कि आप लोग देखे होंगे जॉन अब्राहम की। तो इसके बारे में बताना कि पहली टेस्ट कब और कहाँ हुई थी, ये सेकेंड है।
तो इसके बाद देख लेते हैं कि नो फर्स्ट यूज़ पॉलिसी जो दूसरे कंट्री में भी है क्या, कि हम ही लोग ऐसे बहुत बड़े बुद्धिमान बैठे हैं। तो चाइना भी है जो कि इस तरीके की फर्स्ट थी कि वो पास कर रही थी रिजोल्यूशन कि वो पहली बार यूज़ नहीं करेगी। यूनाइटेड स्टेट जो है वो आज तक डिक्लेयर नहीं किए हैं first no first use policy को। तो यूएस कैसे कर सकती है, ये सारे दिमाग हमारे इंडियंस के पास है। 1982 की बात करूँ तो यहाँ पे सोवियत यूनियन है जिन्होंने नो फर्स्ट यूज़ पॉलिसी को प्लेस करी थी और 1993 में रशिया जो है ना इस तरीके के स्टैंड से बाहर निकल गई। तो ऐसा नहीं है कि ये आपका एकदम से फॉर एवर हो जाता है। अब सर्कमस्टांसेस तो चेंज होने लगती है, उस हिसाब उस हिसाब से जो है ना कंट्रीज़ को मॉडिफाई भी कर सकती है। तो पहले तो सोवियत यूनियन ने ये प्लेस ले ली, उसके बाद इनको लगा कि नहीं नहीं जब हम लोग को मन करेगा तो हम लोग भी बमबारी करेंगे, तो ये उनसे बाहर निकल गए। पाकिस्तान की बात ही क्या करनी, पाकिस्तान तो ऐसा कमिटमेंट कर नहीं सकता क्योंकि ये अगर बमबारी छोड़ दिए तो फिर हमारे हमसे कैसे इनको नाता रहेगा, है कि नहीं। तो ये चीज़ें हैं। अब आते हैं हम लोग साइबर सिक्योरिटी की बात करते हैं। तो साइबर सिक्योरिटी साइबर सिक्योरिटी भी बहुत आज के डेट में वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं कहूँगी, क्योंकि बहुत सारा काम हो रहा है साइबर सिक्योरिटी को लेके। सबसे पहली बात आती है साइबर सिक्योरिटी, यानी कि हमारे यहाँ तो इसमें क्या है ना कि साइबर सिक्योरिटी सबसे पहले तो समझने का कोशिश कीजिए कि किस तरीके की सिक्योरिटी की बात कर रहे हैं। साइबर सिक्योरिटी इट मीन्स कि हम लोग अपने नेटवर्क, हम लोग अपने प्रोग्राम, हम लोग अपने स्पेस को यहाँ पे जो है किसी तरीके से सिक्योर कर रहे हैं। और सिक्योर कैसे करना है, मान लीजिए कि आपकी कोई भी लैपटॉप है उसमें अटैक हो जाता है, आए दिन अटैक देखते होंगे आप लोग, मालवेयर अटैक हो गया, कोई फायरवॉल काम नहीं कर रहा आपका तो मालवेयर अटैक हो गया, कोई वायरस अटैक हो गया, है कि नहीं। आ, तो इस तरीके का थ्रोजन अटैक होता है। तो इस तरीके का जो अटैक होता है जिससे क्या होता है कि आपकी जो सिस्टम है ना वो सही तरीके से काम नहीं कर पाती है। और इस तरीके का अटैक का सबसे मेन पर्पस होता है कि आपकी जो इन्फॉर्मेशन है उसको चोरी किया जा रहा है। आपकी इन्फॉर्मेशन कोई ना कोई बैठ के जो हैक करते हैं हमारे सिस्टम को, तो सिस्टम को हैक करने से क्या होता है कि हमारी चोरी को, हमारे इन्फॉर्मेशन को वो चोरी करते हैं। और हैक कैसे करते हैं, तो कोई वायरस को इनपुट करा के करते हैं, जैसे कि मालवेयर हो गया। तो ये सारी चीज़ें जो है ना, एक स्पैम भी देखते हो आप लोग, तो ये सारी चीज़ें एक वायरस का ही फॉर्म है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग अपने नेटवर्क को, अपने सर्वर को, अपने यहाँ पे जितने भी डेटाज है उसको सेव करने के लिए अगर कोई डिजिटल अटैक होता है, साइबर सिक्योरिटी का मतलब है कि हम लोग अपने नेटवर्क और अपने जो भी नेटवर्क है उसको बचा रहे हैं। किस चीज़ से बचा रहे हैं, तो डिजिटल जो अटैक हो रहा है ना उससे बचा रहे हैं। तो अब इसमें हम लोग बहुत तरीके के काम कर रहे हैं। क्यों काम करना पड़ रहा है, क्योंकि आज के डेट में आप लोग देख रहे हो कि मोदी जी बोल रहे हैं कि डिजिटाइजेशन, हम लोग को जो है पूरी तरीके से डिजिटाइजेशन करना है, हम लोग को सारी चीज़ें ऑनलाइन इस्तेमाल करनी है। सेकंड थिंग आ रहा है कि डिजिटल इंडिया, डिजिटल इंडिया जब से आया है तब से इस चीज़ पे भाषण दिए जा रहे हैं कि डिजिटल इंडिया पे हम लोग को कन्वर्ट हो रहा है। तो डिजिटल इंडिया पे कन्वर्ट होना है, ओके फाइन, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी टेक्नोलॉजी है और आज के डेट में तो इसी का इस्तेमाल हो रहा है। और आज की डेट में जैसे हम लोग कोरोना वायरस के कारण हम लोग लॉकडाउन है, तो अगर डिजिटल चीज़ें ही हम लोग सब कुछ करें तो बेटर है।
तो इसलिए यहाँ पे बहुत ज़्यादा इस पर फोकस किया जा रहा है। तो इसको फोकस करने से पहले हम लोग को वो चीज़ें को सिक्योर करना होगा, क्योंकि आज के भी डेट में मान लीजिए कि आप लोग अमेज़ोन से ग्रॉसरीज़ मंगा रहे हो, ग्रॉसरीज़ मंगा रहे हो, पहले आपने पेड कर दी, उसके बाद ग्रॉसरीज़ आ गया, आपने सामान ले ली, बहुत बढ़िया। लेकिन जितना भी आप लोग सामान लिए, सब सामान आपको पता चला कि पूरा सामान जो है बर्बाद है, यानी कि आपकी टमाटर भी गली हुई है, आपने बैगन मंगाया उसमें पिल्लू भर भर के है, आपकी जो धनिया पत्ती है उसने उसने पूरी मुरझाई हुई धनिया पत्ती दे दी, तो क्या फ़ायदा, अब कुछ नहीं हो सकता, अब सिर पटको, है कि नहीं। तो ये क्या हो गया कि ये तो आपका एक लक है जो लक ख़राब हो गया। दूसरी बात बताती हूँ कि यहाँ पे क्या होता है कि आपने अमेज़ोन में पे करी, पेमेंट कर दी और आपका सामान भी नहीं आया, और पेमेंट करने के बाद आप लोगों को थोड़ा देर के बाद पता चला कि पेमेंट फेल्ड हो गई थी, इसलिए आपकी जो है ऑर्डर कंफर्म नहीं हो पाई। पेमेंट फेल्ड हो गई तो यानी कि आपके जो मनी है वो तो अटक गए, पहले डिडक्ट हो गए थे, अब आपके मनी जो है रिफंड नहीं हुई। हालांकि तीन चार दिन के बाद रिफंड हो जाती है, लेकिन आपने पेशेंस खो दी, पेशेंस नहीं रखी, तो आपको क्या होगा, आपका कहीं ट्रस्ट डगमगा जाएगा, आप डर जाओगे कि यार फिर से पेमेंट करेंगे फिर पे आपका जो लॉस हो जाएगा तो फिर क्या होगा। मान लीजिए हज़ार रुपये अकाउंट में है, उससे आप लोग चार सौ रुपये का सब्जी वगैरह ग्रॉसरी वगैरह जो भी आप लोग को मंगाना है उसमें मंगवा लिए, वो आपकी डिडक्ट हो गई, उसके बाद आपका ना ऑर्डर कंफर्म हुआ, ना आपका मनी वापस आ रहा है, ना ही सब्जी आप लोग को मिल पा रही है। फिर आप लोग सेकेंड टाइम करने में डरोगे कि क्या होगा पता नहीं, फिर पैसे फंस जाएंगे, आएंगे कि नहीं, अभी लॉकडाउन का है, कहाँ आप लोग बैंक दौड़ोगे, ऐसे भी बैंक ओपन है लेकिन जाओगे कहाँ, कैसे जाओगे, दिक्कत हो जाएगी। तो ये सारी चीज़ें हैं, तो ट्रस्ट तो हो नहीं रहा है आप लोग को, दिक्कत तो हो रही है आप लोग को। तो ये तो पहली आम सी मैं एकदम एग्जाम्पल दे रही हूँ जो कि आप लोग में से मैक्सिमम लोग कभी ना कभी इस चीज़ को ज़रूर फेस किए होंगे। कभी आपकी ट्रांजेक्शन पेंडिंग में चली जाती है, कभी आपकी ट्रांजेक्शन फेल्ड हो जाती है, मनी डिडक्ट हो जाती है और तुरंत नहीं आती, कभी दस दिन भी लग जाते हैं मनी को रिफंड होने में अकाउंट में। तो ये भी प्रॉब्लम देखने को मिला। तब तक तो आपके माइंड में रहता है ना कि यार मनी कहाँ गई, नहीं आ रही है, नहीं आ रही है। तो ये सारी चीज़ें स्टार्टिंग में कुछ भी चीज़ हम लोग इस्तेमाल करते हैं तो उसमें कहीं ना कहीं जो है शंका लगी रहती है, बार बार ये चीज़ें होती है तो हम लोग जो है उसको हैंडल करने में एक्सपर्ट हो जाते हैं। तो ये प्रॉब्लम क्या है कि साइबर सिक्योरिटी नहीं है हमारे यहाँ। तो एक ट्रस्टफुल जो है आपका एक पेमेंट गेटवे होना चाहिए जिसमें कि सारे लोग अगर पेमेंट कर रहे हैं, ह्यूज अमाउंट में पेमेंट हो रहा है, तो वो कहीं फंसे नहीं, कहीं आपके अटके नहीं, आराम से स्मूथ आपकी पेमेंट होनी चाहिए, पेमेंट गेटवे आराम से ओपन होनी चाहिए। अब मान लीजिए आपने सारी चीज़ों को कार्ट में रख दिया, अब आप परचेज़ करने जा रहे हो, जब पेमेंट करने का ऑप्शन आया तो आपकी पेमेंट गेटवे पेज ही नहीं ओपन हो रही है, तो फिर आप लोग क्या करोगे, इरिटेट हो जाओगे, है कि नहीं। तो ये सारी चीज़ें नहीं होनी चाहिए। सेकंड थिंग सिक्योरिटी का क्या है कि आप लोग देखते हो कि कभी भी जो है हैक हो जाती है। जैसे आप लोग इतना बड़ा डेटा अपने मोबाइल पे रख रहे हो, पेटीएम वगैरह रख रहे हो जिसमें आप अपने अकाउंट की डिटेल रखते हो, भीम ऐप है जिसमें आपके अकाउंट की डिटेल है, साथ ही आप लोग अपने बैंकों की भी जो जो ऐप वगैरह चलती है बैंकों की ऐप, तो उसमें भी आप लोग जो है अपनी डिटेल रखते हो। तो कितनी सेंसिटिव डेटा है आपकी अकाउंट की, यहाँ पर डेटा है, क्या पता आपके अकाउंट में जितनी भी मनी हो सारी सेंसिटिव डेटा आती है। तो इसको सिक्योर करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, है कि नहीं। तो ये सारी चीज़ों पर काम किया जा रहा है। अब यहाँ पे पहले बात करते हैं कि critical information infrastructure security in India. सबसे पहले क्या होता है कि किसी भी चीज़ को सेव करने के लिए हम लोग को इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना होगा। इंफ्रास्ट्रक्चर बनाएंगे तभी तो हम लोग सारे डेटा को सेव करने का जो है एक जिम्मा ले पाएंगे और डेटा को एक जगह इनपुट करके रख पाएंगे। तो सबसे पहली बात क्या हुई है कि बहुत बड़ी बात हुई है, ये है कुडनकुलम तो कुदनकुलम जो न्यूक्लियर पावर प्लांट है उसमें अटैक हुआ है और ये किससे? तो स्पाईवेयर से, और इस स्पाईवेयर का नाम है डी ट्रैक। तो डी ट्रैक एक प्रोग्राम है जो कि सारे डेटा को चोरी कर ली और हैकर्स को ये दे दिया गया। और साथ ही जो एक्टर है, यानी कि जो इस तरीके के न्यूक्लियर पावर प्लांट को चला रहे थे, उन वो उनकी कंप्लीट कंट्रोल जो है अब इन्फेक्टेड डिवाइस का जो कंट्रोल है वो इसी हैकर के हाथ में आ गया। यानी कि ये स्पाईवेयर के द्वारा जो है इसको यहाँ पे आपका हैक कर लिया गया और प्रोजेक्ट की जितनी भी चीज़ें हैं, जितनी भी इन्फॉर्मेशन है, ये हैकर के पास चली गई। अब क्या हुआ कि यहाँ पे जो आपका क्रेडेंशियल और जो पासवर्ड है वो भी एक्सपोज हो गया हैकर के पास। और ये जो इंसिडेंस है इससे एक सीरियस डाउट आ रहा है इंडिया की रेडीनेस में कि किस तरीके से इंडिया अपनी क्रिटिकल इन्फॉर्मेशन इंफ्रास्ट्रक्चर को प्रोटेक्ट भी नहीं कर पा रही है। तो ये तो बहुत बड़ी बात हो गई कि हमारी इतनी बड़ी प्रोजेक्ट जो है कुंदनकुलम जो न्यूक्लियर पावर प्लांट है, इसकी सारी डेटा जो है हमारी किसी और के हाथ में चली गई है। अब क्रिटिकल इन्फॉर्मेशन इंफ्रास्ट्रक्चर कहने का क्या मतलब है? यहाँ पे मतलब है कि हमें वो सारी फैसिलिटी प्रोवाइड करना है, एक अच्छा खासा सिस्टम होना चाहिए, फंक्शंस होना चाहिए जो कि इनकैपेबल है, डिस्ट्रक्शंस है, जिससे कि क्या होगा कि एक आपका इम्पैक्ट हो सकता है हमारे नेशनल सिक्योरिटी में, क्योंकि इस तरीके का न्यूक्लियर पावर प्लांट की अगर यहाँ पे हैक हो रही है, न्यूक्लियर पावर प्लांट में अगर इस तरीके का आपका एक डिजिटल अटैक हो रहा है, तो बहुत बड़ी बात है, हमारे कंट्री के सिक्योरिटी पे थ्रेट है, हमारे कंट्री के गवर्नेंस पे भी सवाल उठता है कि किस तरीके का वो काम करते हैं, हमारे इकॉनमी में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम हो सकती है, सोशल वेलबींग जो हमारे सोसाइटी में है वो भी कहीं ना कहीं प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। तो इन सारे चीज़ों को यहाँ पे ध्यान रखते हुए हमें इस तरीके का काम करना है, इस तरीके का इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करना है कि जिससे कि हम लोग एक सही तरीके से अपने इन्फॉर्मेशन को सिक्योर कर सकें। जो कुछ यहाँ पे क्रिटिकल सेक्टर है जो कि यहाँ पे आपका ये क्रिटिकल इन्फॉर्मेशन इंफ्रास्ट्रक्चर में कवर किया जाएगा, तो क्या-क्या है ये भी देख लीजिए। सबसे पहले तो यहाँ पे पावर और एनर्जी है, जैसे कि थर्मल पावर है, हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर है, न्यूक्लियर पावर है, इन सारी चीज़ों को इस इंफ्रास्ट्रक्चर में रखा जाएगा, इनके डेटाज को रखा जाएगा। ओके, बैंकिंग, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन और इंश्योरेंस है, जैसे आरबीआई है, स्टॉक एक्सचेंज है, पेमेंट गेटवे है। इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी है, जैसे कि सैटेलाइट कम्युनिकेशन, ब्रॉडकास्टिंग, इन सब की इन्फॉर्मेशन होगी। ट्रांसपोर्टेशन है, जैसे कि सिविल एविएशन, रेलवे और शिपिंग, इनकी यहाँ पे इन्फॉर्मेशन होगी। ई गवर्नेंस है और स्ट्रैटेजिक पब्लिक इंटरप्राइज है। तो इतनी जो इन्फॉर्मेशन है डिफरेंट डिफरेंट फील्ड की, उसको हम लोग इस तरीके के इंफ्रास्ट्रक्चर में हम लोग जो है इंक्लूड करके रखेंगे। अब इसके बाद आता है national critical information infrastructure protection system centre. ये एक सेंटर है जो कि नेशनल टेक्निकल रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है। ये इसकी नोडल एजेंसी है जो कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2008 के तहत है और ये सारी मेजर्स लेगी कि किस तरीके से एसोसिएटेड रिसर्च हो रही है और डेवलपमेंट हो रही है, वो भी यहाँ पे प्रोटेक्शन करने के लिए जो हमारे यहाँ क्रिटिकल इन्फॉर्मेशन इंफ्रास्ट्रक्चर है, तो इसको प्रोटेक्ट करने के लिए कैसे रिसर्च करना है, कैसे डेवलप करना है, तो इन सारी चीज़ों को जो है यहाँ पे आपका काम कराया जाएगा, इस सेंटर में काम कराया जाएगा। जो साइबर सिक्योरिटी पॉलिसी है 2013 की, उसको हम लोग कह रहे हैं कि ये यहाँ पे क्रिएशन के लिए है, यानी कि ये जो हमारी national critical information infrastructure protection centre है, इसी के क्रिएशन के लिए इस तरीके की पॉलिसी बनाई गई थी। अब कुछ और मैकेनिज्म देख लेते हैं जो कि हमारे इंडिया में साइबर सिक्योरिटी को यहाँ पे सेटअप करने के लिए। तो सबसे पहले सर्ट इन है।
इसके इस पे रिगार्डिंग क्वेश्चंस पूछा गया है UPSC prelims में। तो ये सर्ट इन मीन्स क्या है, कंप्यूटर इमरजेंसी रिस्पांस टीम है, ये इंडिया की है। ये रिस्पॉन्सिबल है सारे नॉन क्रिटिकल सिस्टम्स के लिए और जितनी भी रिपोर्ट है उसको कलेक्ट करने के लिए, और सारे साइबर अटैक, जितनी भी साइबर अटैक है उसकी रिपोर्ट को ये कलेक्ट करती है और सारे नॉन क्रिटिकल रिपोर्ट भी ये रखती है। साथ ही साथ यहाँ पे नेशनल साइबर कोऑर्डिनेशन सेंटर भी है जो कि सारे इंटरनेट ट्रैफिक को यहाँ पे जो भी इंडिया में आ रही है ना उसको स्कैन करती है और एक रियल टाइम सिचुएशनल अवेयरनेस यहाँ पे प्रोवाइड करती है और बहुत सारे सिक्योरिटी एजेंसीज को भी अलर्ट करती है। तो ये तो हमारे नेटवर्क से रिलेटेड है और वो हमारे डेटा से रिलेटेड है सर्ट इन। अब सेकंड है यहाँ पे साइबर सिक्योरिटी पॉलिसी भी है। ट्वेल्थ इंडिया सिक्योरिटी समिट जो कि ऑर्गेनाइज किया गया था एसोचैम के द्वारा, इसकी थीम है towards new national cyber security strategy. तो इससे पहले हम लोग जो पॉलिसी हमारे यहाँ ऑलरेडी है साइबर सिक्योरिटी पॉलिसी 2013 की, इसमें क्या-क्या बातें रखी गई थी उसको देख लेते हैं। इसमें क्या है कि डिफरेंट डिफरेंट बॉडीज़ को सेटअप करना है जिससे कि जो वेरियस लेवल की थ्रेट है उसको यहाँ पे टैकल किया जाएगा। साथ ही यहाँ पे नेशनल जो नोडल एजेंसी है उसके साथ और सारे साइबर सिक्योरिटी मैटर्स को यहाँ पे कोऑर्डिनेट किया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे बात रखी गई थी कि national critical information infrastructure protection centre बनाई जाएगी। साथ ही यहाँ पे आपका वर्कफोर्स भी बनाया जाएगा जिसमें कि 5 लाख ट्रेंड होंगे, वो भी साइबर सिक्योरिटी में। एक फिस्कल बेनिफिट यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा बिजनेसेस को जिससे कि वो यहाँ पे बेस्ट सिक्योरिटी प्रैक्टिसेस को अडॉप्ट कर सके। साथ ही यहाँ पे टेस्टिंग लैब भी होगा जिससे कि रेगुलरली हम लोग जो है अपने इक्विपमेंट की सेफ्टी के लिए उसको चेक कर पाएंगे जो कि इंडिया में यूज़ हो रही है। साथ ही एक साइबर इको इकोसिस्टम भी क्रिएट किया जाएगा हमारे कंट्री में और इफेक्टिव पब्लिक प्राइवेट जो पार्टनरशिप है उसको डेवलप किया जाएगा और कोलैबोरेटिव एंगेजमेंट होगी टेक्निकल और ऑपरेशनल आपका जो कॉपरेशन है उसके थ्रू। साथ ही साथ हम लोग अपने कंट्री में सिक्योरिटी टेक्नोलॉजीज़ को हम लोग बिल्ड करेंगे और वो भी रिसर्च करके। तो ये सारा काम हम लोग जो है साइबर सिक्योरिटी पॉलिसी 2013 के अंदर रखे थे। इसके अलावा एक है हमारे यहाँ cyber Indian cyber crime coordination centre है। तो union ministry of home affairs ने इनॉग्रेट करी है अभी Indian cyber crime coordination centre. इसको आई फोर सी कह रहे हैं क्योंकि 4 यहाँ पे सी है, एक साइबर क्राइम कोऑर्डिनेशन सेंटर है तो इसको आई फोर सी भी कह रहे हैं। और एक यहाँ पे पोर्टल भी लॉन्च किया गया है, national crime cyber crime reporting portal भी है। ऑनलाइन भी अगर कोई क्राइम हो रहा है तो आप लोग यहाँ पे रिपोर्ट कर पाओगे। ये जो स्कीम है ये आपका सेटअप करी है Indian cyber crime coordination centre जो कि अप्रूव किया गया था ऑलरेडी अक्टूबर 2018 में, 2 साल के लिए है, 2020 तक है, जो कि सारे तरीके के साइबर क्राइम को डील करेगी, वो भी कॉम्प्रिहेंसिव एंड कोऑर्डिनेटेड मैटर में, मैटर, मैट, मैनर में। साथ ही ये जो सेंटर है ये हमारे न्यू दिल्ली में है। और national cyber crime reporting portal की बात करें तो ये इस स्कीम की कंपोनेंट है, जैसे कि कुछ और कंपोनेंट है इसमें, national cyber crime threat analytical unit है और प्लेटफॉर्म है joint cyber crime investigation team की, national cyber crime forensic laboratory ecosystem है, national cyber crime training system है। तो ये सारी की भी यहाँ पे जो है इस पोर्टल में आपका काम किया जाएगा।
अब इस पोर्टल की बात करूँ तो ये सिटीजन सेंट्रिक इनिशिएटिव है। कहने का मतलब है कि हम जैसे लोग भी इसको इस्तेमाल कर पाएंगे और हम हम जैसे सिटीजन्स को अनेबल किया गया है कि कोई भी साइबर क्राइम अगर ऑनलाइन हो रही है तो उसको हम लोग रिपोर्ट करेंगे और इस पोर्टल के थ्रू कर पाएंगे। स्पेसिफिक फोकस होगा कि अगर कोई विमेन के अगेंस्ट क्राइम हो रहा है, बच्चों के अगेंस्ट क्राइम हो रहा है, पर्टिकुलरली अगर चाइल्ड पोर्नोग्राफी है, चाइल्ड सेक्स अब्यूज़ मटेरियल है या फिर ऑनलाइन कंटेंट है जिसमें कि रेप वगैरह आपका पर्टेन हो रहा है या फिर गैंग रेप दिखाया जा रहा है या फिर फिनेंशियल क्राइम है, तो ये सारी चीज़ें अगर आप लोग देख रहे हो तो हम जैसे इंडियन सिटीजन्स का ये हक है कि हम लोग इस तरीके के पोर्टल में जो है हम लोग बताएं। साथ ही regional cyber crime coordination centre भी है, ये हमारे स्टेट और यूटी लेवल में इसको सेटअप किया गया है। आज के डेट में 15 स्टेट और यूटीज़ है जिन्होंने अपनी कंसेंट करी है कि वो अपने स्टेट में और यूटीज़ में इस तरीके के सेंटर को वो सेटअप करेंगे। उसके बाद है Russian lead resolution cyber crime treaty में। तो रशिया की क्या यहाँ पे रिजोल्यूशन है ये देख लेते हैं। इंडिया वोट करी है वो भी यहाँ पे रशिया की जो लीड यूनाइटेड नेशन रिवोल्यूशन है उसके फेवर में कि एक सेपरेट कन्वेंशन होना चाहिए हमारे यहाँ साइबर क्राइम में। जैसे कि आप कन्वेंशन देखते हो Environment के लिए है, हमारे यहाँ वाइल्ड लाइफ स्पीशीज़ के लिए है, ह्यूमैनिटी के लिए है और रिफ्यूजी के लिए है, यहाँ पे जेनोसाइड क्राइम के लिए, हर एक चीज़ के लिए कन्वेंशन है। तो अब ये वक्त आ चुका है क्योंकि ये मॉडर्न इंडिया है, इसमें हम लोग डिफरेंट टेक्नोलॉजीज़ का इस्तेमाल कर रहे हैं, डिजिटाइजेशन की बात कर रहे हैं, तो हमारे यहाँ भी एक साइबर क्राइम के ऊपर एक कन्वेंशन होनी चाहिए। तो रशिया लीड ये रेजोल्यूशन है साइबर क्राइम के ऊपर। तो रशिया की जो प्रपोजल है कि काउंटरिंग होनी चाहिए कि किस तरीके से इन्फॉर्मेशन का इस्तेमाल हो रहा है कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी का, वो भी क्रिमिनल पर्पज़ के लिए। तो इसको पास किया गया है एक कमेटी के अंदर में जो कि यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली की है। ये जो प्रपोजल है एक कमेटी बनाएगी जिसमें कि ये आपका अगस्त 2020 में न्यूयॉर्क में कन्वेन किया जाएगा और साथ ही एक न्यू ट्रीटी यहाँ पे आपकी इस्टेब्लिश की जाएगी जिसमें कि नेशन स्टेट जो है वो कोऑर्डिनेट करेंगे और अपने डेटा को शेयर करेंगे जिससे कि वो साइबर क्राइम से बच सके। ये जो ड्राफ्ट है कन्वेंशन का वो प्रपोज किया जा रहा है और ये बुदापेस्ट कन्वेंशन के भी बियॉन्ड है। बुदापेस्ट कन्वेंशन किस चीज़ से है? तो बुदापेस्ट कन्वेंशन में यहाँ पे साइबर क्राइम से रिलेटेड है, तो इसी से इसी के तर्ज पे भी यहाँ पे आपका रखा जाएगा। साथ ही यूएस है, यूरोपियन ऑफिशियल है और ह्यूमन राइट्स है जो कि यहाँ पे देख रहे हैं इस रिजोल्यूशन को कि एक अपॉर्चुनिटी है अथॉरिटेरियन स्टेट्स के लिए जैसे कि रशिया और चाइना है जो कि आज के डेट में ग्लोबल नॉर्म्स है और ये यहाँ पे स्टेट कंट्रोल ऑफ इंटरनेट को भी इंडोर्स करते हैं। तो इसलिए हमारे यहाँ कन्वेंशन होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब बात आ गई है बुदापेस्ट कन्वेंशन की जो कि साइबर क्राइम के ऊपर थी, तो इसके बारे में भी आप लोगों को पता होना चाहिए। ये जो आपकी काउंसिल ऑफ यूरोप है साइबर क्राइम कन्वेंशन, इसको हम लोग बुदापेस्ट कन्वेंशन भी कहते हैं। ये 2001 में थी। ये सिर्फ ओनली बाइंडिंग इंटरनेशनल इंस्ट्रूमेंट है जो कि इंटरनेट से रिलेटेड, कंप्यूटर क्राइम से रिलेटेड यहाँ पे जितनी भी चीज़ें उसको एड्रेस करती है। साथ ही यहाँ पे जो लीगल अथॉरिटीज़ है इन्वेस्टिगेट करने के लिए टेक्निक्स को, और साथ ही यहाँ पे कॉपरेशंस को भी इंक्रीज़ किया जाता है नेशन के नेशन में, तो इसको भी ये यहाँ पे आपका इंप्रूव करती है।
तो इसमें आपका इंटरनेट वगैरह का काम है, यहाँ पे कंप्यूटर क्राइम की बातें रखी गई है। साथ ही यहाँ पे कुछ इश्यूज़ को भी डील किया जाता है, जैसे कि कॉपीराइट का अगर कोई प्रॉब्लम हो गया, जैसे कि कॉपीराइट आपकी जो है नोटिफिकेशन है, कोई किसी की डेटा उसको चोरी करते हैं, कोई किसी की कंटेंट को चोरी करते हैं और उसका इस्तेमाल करते हैं तो कॉपीराइट इशू है। कंप्यूटर रिलेटेड फ्रॉड हो रहा है, कोई भी चाइल्ड पोर्नोग्राफी है या फिर नेटवर्क सिक्योरिटीज़ के वायलेट हो रहा है, तो ये सारी इशूज़ को यहाँ पे देखा गया है। इसका एम है कि कॉमन क्रिमिनल पॉलिसी होनी चाहिए, स्पेशली यहाँ पे एक अप्रोप्रिएट लेजिस्लेशन को अडॉप्ट करना है और साथ ही इंटरनेशनल पॉलिसी भी होनी चाहिए और जुडिशियल कॉपरेशन भी होनी चाहिए। तो ये सारी चीज़ें जो है ये बुदापेस्ट कन्वेंशन में थी, जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए। साथ ही इस कन्वेंशन में टोटल कितने हैं तो 56 मेंबर हैं, जिसमें कि यूएस यूके है, लेकिन इंडिया अभी भी इसकी मेंबर नहीं है। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, इंडिया इसकी मेंबर नहीं है बुदापेस्ट की, ये ध्यान रखना है। इंडिया जो है वो यहाँ पे आर्गू कर रही है कि नेशनल सॉवरेनिटी इशू है बुदापेस्ट कन्वेंशन के साथ और वो इसको साइन नहीं करेगी इस ट्रीटी को, क्योंकि इंडिया की पार्टिसिपेशन के बिना बिना ये आपका ड्राफ्ट किया गया था, यानी कि इंडिया की पार्टिसिपेशन नहीं थी जब इसको ड्राफ्ट किया जा रहा था, तो इंडिया की पार्टिसिपेशन नहीं थी, तो अब इसको इंडिया कैसे यहाँ पे ज्वाइन कर लेगी, क्योंकि हमारे इंडिया के सॉवरेनिटी पे ये हक बनता है, ये एक प्रॉब्लम आ जाती है ना कि हमारा सॉवरेनिटी इशू आ जाता है, क्योंकि हम लोग जो है किसी को, हम लोग अपने डिसीजंस अपने खुद लेते हैं। सॉवरेनिटी का मतलब क्या है, आप लोग देखते हो कि इंडिया की सॉवरेनिटी बहुत ही ज़्यादा आप लोग हर जगह देखते होगे, तो प्रियम्बल में भी आपको सॉवरेनिटी देखने को मिलेगा, यानी कि एक संप्रभुता है। हम लोग जो है ना अपने आप को ऊपर रख रहे हैं, यानी कि हम लोग किसी के भी डिसीजंस के अंदर नहीं जाएंगे, हम लोग के ऊपर खुद ही एक हक है कि हम लोग अपना डिसीजंस अपने ले सकते हैं। हम लोग को कोई ज़रूरत नहीं है कि कोई कुछ बोल रहा है तो हम लोग उसके झांसे पे आ जाए या फिर हम लोग मजबूर होकर किसी का साथ दे दें। इस तरीके के काम हम लोग बिल्कुल नहीं करते। हम लोग बिल्कुल इंडिपेंडेंट कंट्री है और सॉवरेनिटी है, it means कि हम लोग अपने डिसीजंस अपने बल पर भी ले सकते हैं। तो ये हक है इंडिया के पास। अब यहाँ पे देखते हैं कि चैलेंजेस है आईएसआई का इंडिया में। जो इस्लामिक स्टेट टेरर ग्रुप है वो यहाँ पे क्लेम करी है फर्स्ट टाइम कि वो यहाँ पे एक प्रोविंस इस्टेब्लिश करेगी इंडिया में। जब यहाँ पे क्लैश हुआ था ना मिलिटेंट और सिक्योरिटी फोर्सेस का कश्मीर रीजन में, तो उसके बाद यहाँ पे आईएसआईए का ऐसा कहा गया था कि वो एक प्रोविंस भी बनाएगी इंडिया में। तो इस्लामिक स्टेट के बारे में देखें तो इसको पहले आईएसआईएस कहा गया था, Islamic State of Iraq and Syria, क्योंकि बेसिकली बेसिकली ये यहीं से निकल कर आई थी और यहीं पे इनका अड्डा था, तो इसलिए इराक और सीरिया कहा जा रहा था। एक टेरर ग्रुप है जो कि Islamic State based on Sharia law और जो इस्लामिक कैलिफेट है उनके ऊपर ये बेस्ड थी। आईएस की अगर हम लोग अमाक न्यूज़ एजेंसी की बात करें तो ये अनाउंस करी है कि अब न्यू प्रोविंस वो इंडिया में बनाएगी, जिसको यहाँ पे विलिया ऑफ हिंद कहा जाएगा। और पास्ट में आप देखोगे तो आईएस जो है वो यहाँ पे कन्वर्ट करी है इंडिया को इन खुरासन स्टेट में, और एक हिस्टोरिक नेम भी है इस रीजन का जो कि अफगानिस्तान, पाकिस्तान और कुछ इंडिया के पार्ट को भी कवर करती है और कुछ सराउंडिंग कंट्रीज़ को भी कवर करती है। तो ये पुरानी बातें हैं, ठीक है, इस पर ध्यान मत दीजिए। एक यहाँ पे ऑपरेशन है कयाला मुल्यर, तो कयाला मुल्यर जो है ये यूएस ऑपरेशन है जो कि एंड करी थी, यानी कि यहाँ पे इस्लामिक स्टेट चीफ जो अबू बकर अल बगदादी थे उनकी डेथ के बाद जो है इसको एंड करने के लिए यहाँ पे इसका डेथ कर दिया गया था।
तो ये ऑपरेशन चलाया गया था यूएस ऑपरेशन के द्वारा। फिर कुरैश जो आपका ऑयल फील्ड है, यहाँ पे एक ड्रोन अटैक हुआ था, वो भी ऑयल प्रोसेसिंग प्लांट में। ये कहाँ हुआ था? अबकाइक में हुआ था। और कंट्री की सेकंड लार्जेस्ट ये ऑयल फील्ड है कुराइशिस में। ये eastern province north of Riyadh में है, साउथ अमेरिका में, साउथ <laughs> सऊदी अरेबिया में आपको देखने को मिलेगा। तो ये ड्रोन अटैक हुआ था, बहुत ही बड़ी अटैक थी, तो बहुत ही बड़ा नुकसान भी हुआ था सऊदी अरेबिया को इससे रिलेटेड, और इसलिए ये याद रखना है कुरैश ऑयल फील्ड। ये जो फैसिलिटी है ये ओन किया जाता है Saudi Arabia state own oil companies के द्वारा, और ये इनके इसके कारण जो है ना ऑयल प्राइस में बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी भी देखने को मिला था, सडन प्राइस जो है बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी, ठीक है। तो ये आपको ऑपरेशन भी ध्यान रखना है। अब आते हैं नेक्स्ट एक इंडेक्स भी देख लेते हैं, इतना ज़्यादा टेररिस्ट वगैरह हो गया तो ग्लोबल टेररिस्ट इंडेक्स 2019 भी देख लेते हैं। रिसेंटली ये इंडेक्स आपका पब्लिश किया गया है Sydney based institute for economic and peace. सबसे पहले तो यही ध्यान रखना है कि ये इंडेक्स आपका किसके द्वारा पब्लिश की गई है। अब इस इंडेक्स के बारे में देख लेते हैं। ये जो इंडेक्स है एक कॉम्प्रिहेंसिव समरी देती है ग्लोबल आपका जो ट्रेंड चलते आ रहा है, क्या टेररिज्म का जो है 2000 से आज तक का पैटर्न है, तो इसको यहाँ पे दिखाया जाता है। साथ ही एक कंपोजिट स्कोर भी दिया जाता है कि किस तरीके से यहाँ पे रैंकिंग किया जाए कंट्रीज़ को, वो भी कितना इम्पैक्ट है, यानी कि टेररिज्म से कौन सी कंट्री कितना इम्पैक्ट है, तो उसके बेसिस पे उसको रैंकिंग भी दी जाती है। आप इस इंडेक्स के बारे में देखते हैं 2019 में, तो ग्लोबल डेथ अगर हम लोग देखें, यानी कि जो टेररिज्म के कारण जो डेथ है 2018 में ये कम हुई है, 15% तक कम हुई है। इवन जो नंबर ऑफ कंट्रीज़ अफेक्टेड है एक्सट्रीम वॉयलेंट में वो बढ़ा है, यानी कि बहुत सारी कंट्रीज़ यहाँ पे अफेक्टेड है लेकिन नंबर ऑफ डेथ यहाँ पे कम हुई है। अफगानिस्तान की बात करें जहाँ पे तालिबान जो है पैर पसार के बैठी है, तो वो यहाँ पे IS को भी सक्सीड कर दी है, तो ये रैंक्ड है, यानी कि top most terror striking country में ये आपका है और रैंक किया गया है, और जो कि इराक, नाइजीरिया और सीरिया से भी आगे है। इंडिया की बात करूँ तो इंडिया हमारे हम लोग जो है सेवन्थ प्लेस में है और उस कंट्री में है जो कि टेररिज्म से सबसे ज़्यादा अफेक्टेड है। तो हमारी जो रैंक है वो याद रखना है, ये किसके द्वारा यहाँ पे पब्लिश किया जाता है ये याद रखना है, ओके। अब ग्लोबल पीस रैंक भी देख लेते हैं, यानी कि ग्लोबल पीस इंडेक्स है, यानी कि दुनिया में कितनी शांति है, तो ये है institute for economic and peace जो कि यही रिलीज़ करी है। थर्टीन एडिशन है ग्लोबल पीस इंडेक्स का। तो ग्लोबल पीस इंडेक्स के बारे में देखते हैं, ये रैंक करती है कंट्री को उनके लेवल ऑफ पीसफुल की कितना शांति है, यानी कि थ्री यहाँ पे डोमेन देखना पड़ता है कि सोसाइटल सेफ्टी कितना है, लेवल क्या है, सिक्योरिटी क्या है, साथ ही ऑन गोइंग जो डोमेस्टिक और इंटरनेशनल कॉन्फ्लिक्ट है वो कैसी है, और मिलिटराइजेशन की डिग्री कैसी है। तो ये तीन बेसिस पे जो है हम लोग भाप लेते हैं कि कोई कंट्री में कितना शांति है। जो एवरेज लेवल है ग्लोबल पीसफुल का वो फर्स्ट टाइम यहाँ पे पाँच सालों में इंप्रूव हुआ है पहली बार, यानी कि बहुत ही बिग, बहुत ही अच्छी बात है और बहुत ही बड़ी बात है। आइसलैंड की बात करूँ तो आज भी ये मोस्ट पीसफुल कंट्री है वर्ल्ड में और 2018 से जो है ये टॉप में ही है। अफगानिस्तान की बात करूँ तो लीस्ट पीसफुल है क्योंकि यहाँ पे तालिबान के कारण बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, और सीरिया को ये रिप्लेस कर दी है, वो भी सेकेंड पीसफुल ये आपकी कंट्री है। इंडिया की बात करूँ तो हम लोग भी जो है बहुत ज़्यादा दुखी होते जा रहे हैं, हमारे यहाँ शांति नहीं है, 141 है।
जबकि 2018 में हम लोग जो है 136 में थे। तो हमारे यहाँ भी जो है शांति कम हो रही है, तो ये इस तरीके से रैंक याद रखना है, कौन सी ये पब्लिश की है। और लास्ट यहाँ पे अफगानिस्तान है, तो अगेन वेरी बड़ी बात है कि ये अफगानिस्तान ही है। और आइसलैंड यहाँ पे टॉप में है, कोई नई बात नहीं है, ये हर बार हम लोग पढ़ते हैं। तो एवरेज लेवल जो है वो यहाँ पे आपका इंप्रूव हो रहा है, फर्स्ट टाइम इंप्रूव हुआ है लास्ट फाइव ईयर में, तो ये भी ध्यान रखना है। तो ग्लोबल पीस इंडेक्स के बारे में इतना ही है। तो गाइज़ आज के लिए बस इतने ही रखते हैं। रेस्ट ऑफ द लेसन को मैं एंड में अब एक और लेसन लाना होगा, क्योंकि अभी मैं कंप्लीट नहीं कर पाऊँगी, ये दो घंटे का भी लेसन चला जाएगा, तो इतना वर्थ नहीं है आप लोग के लिए। एक घंटे में ही काफ़ी बच्चे बोलते हैं मैम थोड़ा कम कर दीजिए, इतना ज़्यादा क्यों पढ़ा रहे हो, आजकल आपको ज़्यादा पढ़ाने का इच्छा हो गया क्या? तो ऐसी बात <laughs> नहीं है। पहले क्या होता था, मैं दो लेसन लाती थी डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स पे, आज की डेट में मैं एक ही ला पा रही हूँ, तो एक ही ला पा रही हूँ तो अच्छे से मैं एक घंटे का दे रही हूँ, क्योंकि PT 365 आप लोग को ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत है। अभी टाइम भी कब था, अब क्या है कि हमारी पीटी प्रीलिम्स जो है वो पोस्टपोन हो गई, तो कोई बात नहीं, पोस्टपोन हो गई तो इतना बल्ले बल्ले करने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग अपनी स्टडी को कंटिन्यू रखिए, क्या पता कब ले लिया जाए, तो थर्ड मई के बाद ऐसे भी पता चल जाएगा कि कब नेक्स्ट डेट होगा। लेकिन फिर भी आप लोग जो है कभी भी लूज़ मत होइए, अपनी पढ़ाई उसी तरीके से करते रहिए। चलिए अच्छा है, पॉजिटिव एक साइन लेकर आप लोग चल सकते हैं कि आप लोग को टाइम मिल गई है, तो इस लॉकडाउन का फ़ायदा उठाइए, टाइम का फ़ायदा उठाइए, आराम से पढ़िए और मेरे लेसन इसी तरीके से आते रहेगी। मार्च मंथ की भी जो CURRENT AFFAIRS है वो मैं अभी फिर से उसको रिज्यूम करूँगी। एक मॉर्निंग में लेसन देने का सोच रही हूँ कि हाफ एन आवर की कम से कम मैं एक मॉर्निंग में आप लोग को प्रोवाइड कर दूँ, है कि नहीं? तो सुबह उठ के भी आप लोग एक लेसन देख सको। तो चलिए कोई नहीं, आज के लिए बस इतनी ही रखते हैं। नेक्स्ट हम लोग एंटी मैरीटाइम जो पायरेसी बिल है 2019 की, इसमें हम लोग देखेंगे। तो अगर आप लोग को ये लेसन अच्छी लगी, और हाँ आप लोग को ज्योग्राफी की ऑप्शनल लेसन चाहिए कि नहीं चाहिए, प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, तो मैं उनकी जो कोलैबोरेशन वीडियोस भी मैं डाल दूँगी और उनकी कुछ इंट्रोज़ और जितनी भी इन्फॉर्मेशन है ना मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे भी दे दूँगी और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आप लोग को प्रोवाइड कर दूँगी, तो आप लोग जो ज्योग्राफी ऑप्शनल के जो स्टूडेंट है उनको प्रॉफिट हो जाए, ठीक है। और इसी तरीके से मुझे और भी ऑप्शनल का मिलेगा तो मैं ज़रूर आप लोग को जो है कम से कम जो यूट्यूब चैनल अच्छे हैं जिसमें कि आप लोग जाके विजिट कर सकते हो, तो वो मैं आप लोग को ज़रूर सजेस्ट करूँगी। ओके, तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हैं। फिर भी कोई डाउट कोई सजेशन है तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। एंड मेक श्योर कि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है। Thank you.